पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। और <clears throat> जितने भी बच्चे लाइव जुड़ गए हैं, जल्दी से जल्दी इस सेशन को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। जल्दी जल्दी जितने बच्चे खाने में, नहाने में, धोने में, गोशा में, सिकण में, हाँ भाई, मूंगफली खाने में जुटे पड़े हैं, मैं सारे जल्दी से जल्दी आओ। टॉपिक शुरू करेंगे आज का अपना इनपुट डिवाइस। कल हम लोगों ने computer के आकार के आधार पर उसके प्रकार देखे थे। आज हम टॉपिक शुरू करेंगे GK के <clears throat> जो computer के इनपुट डिवाइस, इनपुट और आउटपुट के बारे में पढ़ेंगे। इनपुट डिवाइस कौन कौन सी होती है। जी नमस्कार, नमस्कार, जय हिंद, जय हिंद, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग प्यारे साथियों, जल्दी से जल्दी जुड़ो भाई और भी बच्चे। जी जी, good evening, good evening, hello sir, बिल्कुल दीपिका जी हेलो। चलिए करें टॉपिक शुरू भाई अपने सारे। नमस्कार नमस्कार वाणी जी नमस्कार। सारे अपने <clears throat> चाची ताइया ने कुणबे ने लेकर आ जाओ, उनको computer पढ़ेंगे आड़ आज इनपुट डिवाइस के बारे में। और कभी कीबोर्ड सीखेंगे, जुनसी दादी ने, चाची ने, ताई ने, बाण ने, जिन्हें भी नहीं आता हो चलाना, आज आप कीबोर्ड के बारे में देखेंगे, कीबोर्ड में क्या क्या चीज़ है। जी जी जी, लाओ सारा ना पकड़ के ना। ये थोड़ा टॉपिक ऐसा हो गया computer का, मैं तुम्हें बताऊं, यो इसमें थोड़े चुटकुले घाट बने हैं। हरियाणा GK में तो मेरे द्वारा दुनिया भर का खजाना है चुटकुला का, इसमें थोड़ा सा ये हो जाए कि कहाँ तक बनावा, इसमें थोड़ा टॉपिक मिलता नहीं ये उसमें तो। आ, सागर नमस्कार भाई। आ, जो क्या कहते हैं ऑनलाइन उसमें हरियाणा GK में तो कदे पृथ्वीराज चौहान संयोगिता ने लेगा ठाका है, कदे हर्षवर्धन की बाण ने वो लेगा ठाका शशांक है ना, वह किडनैप कर ली, उनमें तो चलते रहे हैं ये सीन, कहीं ना कहीं चुटकुले बनते रहे हैं। हरियाणा रोडवेज के चुटकुले बनते रहे हैं, इसमें थोड़ी सी दिक्कत आ जावा है। <clears throat> सुनील गुड इवनिंग भाई, बिल्कुल। चलो आज का जो प्यारे विद्यार्थियों हमारा टॉपिक है वो करेंगे हम computer की इनपुट डिवाइस के बारे में चर्चा करेंगे। जितनी भी computer की इनपुट डिवाइस हैं वो हम आप, आप लोगों को अभी पढ़ाएंगे। देखो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप लोग इनपुट डिवाइस सीख लो होती क्या है। computer के अंदर इनपुट डिवाइस कौन सी होती है, computer के अंदर इनपुट डिवाइस किसे कहते हैं। भाई जो इनपुट डिवाइस होती है ना प्यारे बच्चों, जो इनपुट डिवाइस होती है वो कौन सी होती है। इनपुट डिवाइस वो होती है जो computer में डाटा को भेजती हैं, जो computer में डाटा को या संदेश को भेजती हैं, जिसके माध्यम से, जिसके माध्यम से हम computer के अंदर डाटा या जिसके माध्यम से हम computer के अंदर संदेशों को भेजते हैं उसको हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। अब इनपुट डिवाइस कौन-कौन सी होती है, तुम लोगों ने नॉर्मल सुना होगा, इनपुट डिवाइस कीबोर्ड होता है, माउस होता है, ये आप लोगों ने दो ही चार पता होगा। लेकिन प्यारे बच्चों बहुत सारी इनपुट डिवाइस होती है, लगभग बारह तेरह इनपुट डिवाइस होती है। एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाता है, इनमें से कौन सी एक इनपुट डिवाइस नहीं है या इनमें से कौन सी एक इनपुट डिवाइस है। तो हम इसको कैसे याद करेंगे, देखें ध्यान से। सबसे पहले तो आप लिख लेंगे वह डिवाइस जो computer के अंदर डाटा को भेजने का काम करती है, वह डिवाइस जो computer के अंदर डाटा या संदेशों को भेजने का काम करती है उसे हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। इनपुट डिवाइस में कौन-कौन से आते हैं, सबसे पहले इनपुट डिवाइस लिखेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है कीबोर्ड। सबसे पहला जो इनपुट डिवाइस वो कीबोर्ड लिख लेंगे। कीबोर्ड के <clears throat> कीबोर्ड के बाद प्यारे बच्चों आप माउस लिख लेंगे। माउस के टाइप करवाऊंगा मैं आपको आज, माउस कितने प्रकार की होती है। जॉयस्टिक लिख लेंगे, जॉयस्टिक, जॉयस्टिक भी एक computer का इनपुट डिवाइस है। स्कैनर लिख लेंगे प्यारे बच्चों, एक स्कैनर होता है जिससे हम स्कैन करते हैं, एक हेल्ड हैंड हेल्ड स्कैनर होता है, एक फ्लैट बेड स्कैनर होता है। और क्या होता है सर जी आपका प्यारे बच्चों, माइक्रोफोन जो मैंने लगा रखा है, माइक जिसको आप बोलते हो, माइक्रोफोन कह लो या माइक कह लो, ये भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। आपका प्यारे बच्चों एक ट्रैक बॉल होती है, ट्रैक बॉल के बारे में पढ़ाऊंगा मैं आपको। ट्रैक बॉल भी क्या है, ट्रैक बॉल भी एक इनपुट डिवाइस है, ट्रैक बॉल भी इनपुट डिवाइस में आ जाती है। कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, जॉयस्टिक हो गया, स्कैनर हो गया, माइक्रोफोन हो गया और ट्रैक बॉल होगी। और कौन सा हो जाता है प्यारे बच्चों, आपका कैमरा हो जाता है, डिजिटल कैमरा बोलते हैं, जिससे आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, जिस माध्यम से, जिस माध्यम से आप ये वीडियो देख पा रहे हैं प्यारे बच्चों, उसको भी आप इनपुट डिवाइस का ही भाग मान सकते हैं, जिसके माध्यम से आप वीडियो देख रहे हैं, डिजिटल कैमरा। डिजिटल कैमरे के बाद में आपका और कौन सा इनपुट डिवाइस हो जाता है, स्कैनर मैंने लिख दिया यहाँ पे प्यारे बच्चों, ट्रैक बॉल लिख दिया, जॉयस्टिक लिख दिया, डिजिटल कैमरा मैंने आपका लिख दिया है यहाँ पे। और आप लोगों का स्कैनर तो कई प्रकार के होते हैं, वो भी आपका इनपुट डिवाइस में आ जाता है। और आपका हो जाता है एक O C R, O C R आ जाता है, बी सी आर आ जाता है प्यारे बच्चों, ओ सी आर आ गया, बी सी आर आ गया, एम आई सी आर आ गया, M I C R, O C R हो गया, बी सी आर हो गया, एम आई सी आर हो गया, magnetic ink character reader, bar code reader, optical character reader, इनके बारे में सभी के बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगा। ये सारी की सारी computer की क्या है, इनपुट डिवाइस है भाई। और आप लोगों के प्यारे बच्चों वेब कैम आ जाता है, लिख लेंगे वेब कैम, वेब कैम भी एक इनपुट डिवाइस होता है, वेब कैम, वेब कैम आजकल प्रचलित है आप लोगों का प्यारे बच्चों। <clears throat> web cam आ जाता है, टच पेन, टच पेन जो ये मेरे हाथ में है, ये एक टच पेन है जिससे हम computer में टच पेन करके इनपुट देने का काम करते हैं। तो लिख लेंगे, एक टच पेन भी इनपुट डिवाइस होती है, टच पेन, टच पेन एक इनपुट डिवाइस का काम करती है प्यारे बच्चों। टच पेन के अलावा एक वेब कैम होगी, ट्रैक बॉल होगी, digital camera, O C R, B C R, M I C R, touch pen हो गया, एक आपका लाइट पेन हो गया, लिख लेंगे भाई light pen, L I G H T, light pen, light pen भी आपका इनपुट डिवाइस होता है प्यारे बच्चों। <clears throat> ये लिख लेंगे साथ साथ में, जितने बच्चे लाइव जुड़े हुए हैं इनको साथ साथ लिख लेना। कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, जॉयस्टिक हो गया, स्कैनर हो गया, माइक्रोफोन हो गया, लाइट पेन हो गया, वेबकैम हो गया, ट्रैक बॉल हो गया, डिजिटल कैमरा हो गया, ओसीआर हो गया, बीसीआर हो गया, एमआईसीआर हो गया, टच पेन हो गया। ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये सारे के सारे प्यारे विद्यार्थियों इनपुट डिवाइस होते हैं आप लोगों के। उसके बाद <clears throat> उसके बाद आप लोगों का आ, एक और आ जाता प्यारे बच्चों, यहाँ लिखने की जगह नहीं है, मैं लिख देता हूँ स्पीच रिकॉग्नाइजेशन, स्पीच एक लिख लेंगे, speech recognition, speech recognition, recognition, speech जो आपका रिकॉग्नाइजेशन होता है, स्पीच रिकॉग्नाइजेशन, ये भी आपका एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। ये सारे के सारे जितने मैंने आपके स्क्रीन पर लिखे हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, इनपुट डिवाइस हैं प्यारे विद्यार्थियों। जी दीपक तंवर जी हेलो, दीपक तंवर जी हमारे बड़े ही प्रिय शिष्य हैं, पलवल से स्पेशल इनका thank you मैं करना चाहूँगा। अभी स्पेशल पलवल से मुझसे मिलने आए हुए थे, एक यूट्यूब के माध्यम से केवल मुझसे जुड़े और यूट्यूब के माध्यम से मुझसे जुड़कर आज स्पेशल मुझसे मिलने आए। इन्होंने मेरी मैराथन वीडियो देखी हरियाणा GK की और उसको देखकर आ, ये मेरे से मिलने के लिए आए, बोले सर आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा। दीपक जी मुझे भी आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा। ओसीआर होता है optical character reader, optical character reader. इनकी सारों की फुल फॉर्म करवाऊंगा मैं आपको। क्या लग रहा है ये ऐसे थोड़ी ना पढ़ाने सारे। कीबोर्ड क्या होता है, माउस क्या होती है, माउस कितने प्रकार की, जॉयस्टिक क्या होता है, स्कैनर कितने प्रकार के हैं, माइक्रोफोन क्या होता है, टच पेन क्या है, M I C R, B C R क्या है, ओ सी आर क्या है, डिजिटल कैमरा क्या है, ट्रैक बॉल क्या है, ये सारी की सारी चीजें अब हम अगली इसी वीडियो में सारी चीजें देखने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले जो हमारा आ जाता है वो क्या आ जाता है, एक बार आप इसको उतार लीजिए, मैं आपको बता दूं। सबसे पहले हमारा आ जाता है, इसमें सबसे पहले आएगा हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड जो होता है, कीबोर्ड लिख लेंगे। कीबोर्ड क्या होता है बच्चों, कीबोर्ड जो होता है हमारा, जो जिस पर बहुत सारी की बनी होती है, मैं आपको दिखा भी दूंगा अभी, उसको कीबोर्ड कहा जाता है। और कीबोर्ड क्वेश्चन आता है स्टैंडर्ड कीबोर्ड में जो आपका स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसके अंदर कितनी की की होती है, तो स्टैंडर्ड कीबोर्ड के अंदर 104 की होती है। वैसे तो प्यारे बच्चों आपकी मार्केट के अंदर 108 की कीवर्ड वाला भी आपको कीबोर्ड मिल जाएगा, आपका 110 वाला भी आपको की, कीबोर्ड मिल जाएगा, 111 वाला भी कीबोर्ड मिल जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूं आईएसओ द्वारा प्रमाणित। आईएसओ होता है इंडिया इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, इसका नाम है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। जो प्यारे बच्चों माप तोल वाली संस्थाएं हैं, कितने ग्राम का आपका किलोग्राम होगा, कितने मिलीलीटर का आपका लीटर होगा, कितने लीटर का आपका एक लीटर बनेगा, जो कितने सेंटीमीटर का आपका मीटर बनेगा, इन सारी चीज़ों को जो अथॉरिटी देता है, जो परमिशन देता है, वो कौन देता है? आईएसओ, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। तो कहते हैं आईएसओ द्वारा जो प्रमाणित है वो 104 कीबोर्ड का ही प्रमाणित है। आईएसओ जिसको परमिशन देता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, वो जिसको परमिशन देता है वो 104 कीबोर्ड वाले ही की को परमिशन देता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कीबोर्ड में कितनी की होती है, तो आप बताएंगे 104 की होती है। प्यारे बच्चों, कौन सी की का क्या काम होता है, कौन सी की सबसे बड़ी होती है, कौन सी की छोटी होती है, एस्केप की का क्या काम होता है, तो मैं सारी बात मैं आपको बता देता हूं। टोटल कितनी की होती है? 104 की होती है। उनमें से आप लिखेंगे प्यारे बच्चों अल्फाबेटिक की कितनी होती है, अल्फाबेटिक, तो आपकी जो अल्फाबेटिक की होती है लिख लेंगे, इसके अंदर आपकी अल्फाबेटिक की कितनी होती है, तो ये 26 होती है। कौन कौन सी सर जी? ए से लेकर प्यारे बच्चों जेड तक, ए टू जेड जो आपकी की होती है, ए से लेकर जेड तक की, ए टू जेड, वो 26 की होती है अल्फाबेटिक की। उसके बाद आ जाती है आपकी न्यूमेरिक। ये पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था हरियाणा पुलिस में, न्यूमेरिक की कितनी होती है कीबोर्ड के ऊपर, तो न्यूमेरिक की होती है 10। कौन कौन सी सर? जीरो से लेकर nine, zero one two three four five six seven eight nine, ये सारी की सारी जीरो से लेकर नाइन तक की आपकी न्यूमेरिक की होती है। उसके बाद प्यारे बच्चों आप लोगों की आ जाती है न्यूमेरिक की के बाद में नेविगेशन की। नेविगेशन, नेविगेशन की कौन सी होती है, तो आप लिख लेंगे प्यारे बच्चों, जो आपकी नेविगेशन की होती है वो चार होती है। लिखिएगा, जो आपकी नेविगेशन की होती है वो कितनी होती है, वो चार होती है। कौन कौन सी होती है सर नेविगेशन की? तो आपकी प्यारे बच्चों जी, जो आपकी नेविगेशन की होती है वो एरो वाली होती है। एक एरो का निशान ऊपर होता है, एक एरो का निशान नीचे होता है, एक एरो का निशान इधर होता है, एक एरो का निशान इधर होता है, लेफ्ट राइट। और प्यारे बच्चों आपका अपर एंड लोअर में जो आपका ऊपर नीचे दाएं और बाएं करने के लिए जो एरो बने होते हैं उसको नेविगेशन की कहा जाता है। क्वेश्चन आ जाता है कि जो एरो बने होते हैं एरो वाली की को कौन सी की कहते हैं, तो एरो वाली की को नेविगेशन की कहते हैं। उसके बाद आ जाती है बच्चों आपकी टोंगल की। टोंगल की कौन सी होती है, लिख लेंगे टोंगल की। तो आपकी जो टोंगल की होती है वो होती है प्यारे बच्चों कैप्स लॉक।
Caps lock L O C K, ये लिखते रहना भाई साथ साथ में, और न्यूम लॉक। कैप्स लॉक और न्यूम लॉक आपकी कौन सी की होती है? तो कैप्स लॉक और न्यूम लॉक आपकी प्यारे बच्चों टोंगल की होती है। टोंगल की कितनी होती है? तो प्यारे बच्चों कैप्स लॉक और न्यूम लॉक आपकी टोंगल की का, आ, का नाम दे दिया जाता है। अल्फाबेटिक की 26 होती है, न्यूमेरिक की 10 होती है, नेविगेशन की आपकी 4 होती है। उसके बाद में आप लोगों की आ जाती है टोंगल की, कैप्स लॉक और न्यूमेरिकल लॉक। उसके बाद आपकी आ जाती है मॉडिफायर की, लिख लेंगे मॉडिफायर की कौन कौन सी होती है। तो बच्चों आपकी जो मॉडिफायर की होती है वो आपकी होती है मॉडिफायर की, मॉडिफायर की होती है अल्ट, अल्ट, कंट्रोल, अल्ट होती है आपकी, कंट्रोल होती है, कंट्रोल और प्यारे बच्चों शिफ्ट, अल्ट कंट्रोल और शिफ्ट, अल्ट कंट्रोल और जो आपकी शिफ्ट होती है, ये चारों की तीनों की तीनों कौन सी की होती है? मॉडिफायर की होती है। क्वेश्चन पूछेगा मॉडिफायर की कौन सी होती है? वह की जो किसी दूसरी की के साथ यूज की जाए। लिख लेना क्वेश्चन को, मॉडिफायर की कौन सी होती है? तो वह की जो दूसरी किसी की के साथ यूज की, की जाए उसे मॉडिफायर की का नाम दिया जाता है। मॉडिफायर की कौन सी होती है? एक अल्ट होती है, एक कंट्रोल होती है, एक शिफ्ट होती है। ये तीनों की ऐसी हैं प्यारे बच्चों जो हमेशा दूसरी की के साथ यूज होती है, और दूसरी की के साथ यूज होने वाली जो दूसरे बटन के साथ यूज होने वाला जो बटन होता है, जो की होती है, उसको हम कौन सी की कहते हैं? मॉडिफायर की कहा जाता है प्यारे बच्चों। मॉडिफायर की बता दिया मैंने आपको। अल्फाबेटिक जो आपकी ए से लेकर जेड तक की होती है, न्यूमेरिक की आपकी जीरो वन टू नाइन ये होती है, नेविगेशन की होती है चार, उसके बाद टोंगल की होती है आप लोगों की न्यूम लॉक और जो आप लोगों की कैप्स लॉक होती है प्यारे बच्चों। आगे चलते हैं, इसको I hope आप लोगों ने उतार लिया होगा जितना भी है, एक बार इसको उतार लीजिए। उसके बाद आपका आ जाता है जो इसी में ही एंटर, जो आपका एंटर आ जाता है प्यारे बच्चों, आपको पता ही होगा एंटर किस लिए यूज होता है? कमांड देने के लिए। कमांड देने के लिए किसका यूज होता है? तो लिख लेंगे प्यारे बच्चों, कमांड देने के लिए, कमांड देने के लिए किसका यूज होता है? कमांड देने के लिए एंटर का यूज होता है। कमांड देने के लिए एंटर का यूज होता है। और इसके बाद में क्या आ जाता है? तो इसके बाद में आप लोगों का एंटर के बाद में आ जाती है स्पेस की। स्पेस की जो स्पेस की होती है भाई, ये स्पेस की लिख लेंगे कौन सी होती है? यह कीबोर्ड की सबसे लंबी की होती है, सबसे बड़ी की होती है। कीबोर्ड की सबसे बड़ी की कौन सी होती है? तो कीबोर्ड की सबसे बड़ी की होती है कौन सी? स्पेस की। जो बड़ा सा बटन आप लोगों को दिखाई देता है उसको स्पेस की कहा जाता है। अगर जो आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा हो तो मैं आपको एक बार इधर ध्यान से सुनिएगा, मैं बता देता हूं आपको, एक मिनट <clears throat> देखो ध्यान से, इधर देखो बच्चों, आपको मैं ऐसे एक बार थोड़ा सा दिखा देता हूं, ऐसे शायद आपको समझ में आए। एक मिनट देखिए, ये आप लोगों को थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा, एक मिनट देख लीजिए इसको।
ये आप लोगों का यहाँ पे कीबोर्ड आ गया। अब इस कीबोर्ड के अंदर एक मिनट, इस कीबोर्ड के अंदर अगर आप देखना चाहो तो इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं। देखो ये मैं आपको बता रहा था। इसके बाद आप लोगों की जो होती है, दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, ये रही जो आपकी प्यारे विद्यार्थियों जो कंट्रोल होती है, जो शिफ्ट होती है, कंट्रोल और जो शिफ्ट, और एक आप लोगों का ये दिखाई दे रहा होगा अल्ट, ये कौन सी की होती है, ये मॉडिफायर की कहते हैं, दूसरी की के साथ यूज होती है। जो आपको ये दिखाई दे रहा है बच्चों यहाँ पे, जो आप लोगों को ये जो सबसे लंबा बटन दिखाई दे रहा है, ये रहा, जो ये सबसे लंबा बटन दिखाई दे रहा है, इसको स्पेस की कहा जाता है। computer की जो कीबोर्ड की सबसे लंबी की, की होती है उसको कौन सी की कहते हैं, स्पेस की कहते हैं। उसके बाद बच्चों आप लोगों की ये जो आपको दिखाई दे रही है चारों, ये कौन सी की होती है, ये नेविगेशन की होती है। और आपकी ये जो आप लोगों को दिखाई दे रही होगी ये वाली, ये आपकी प्यारे बच्चों एंटर की होती है, एंटर की जो कमांड देने के काम आती है। उसके बाद में आप लोगों की, आप लोगों की, अगर जो हम बात करें जो इसकी, ये आप लोगों की न्यूमेरिक की होगी, जो जीरो से लेकर नाइन तक न्यूमेरिक की होगी प्यारे बच्चों। उसके बाद आप लोगों की फंक्शन की आ जाती है बारह। बारह कौन सी की होती है, तो बारह आप लोगों की फंक्शन की होती है। फंक्शन की में कौन सी की का क्या कार्य है वो मैं आप लोगों को करवा देता हूं। फंक्शन की में कौन सी की का क्या कार्य है, एक मिनट आप लोग इसको देख लेंगे, अभी बता देता हूं मैं आपको फंक्शन की में कौन सी की का क्या कार्य है। <clears throat> देखेंगे एक मिनट प्यारे बच्चों, जो फंक्शन की होती है आप लोगों की, लिख लेंगे फंक्शन की एफ की कितनी होती है, तो फंक्शन की आपकी बारह होती है टोटल मिलाकर बारह फंक्शन की होती है। पेपर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन फंक्शन की से पूछा जाता है, कौन सी फंक्शन की का क्या काम होता है। तो सबसे पहले आप देखेंगे एफ वन का क्या काम है, एफ टू का क्या काम है, एफ थ्री का क्या काम है, एफ फोर का क्या काम होता है, एफ फाइव का क्या काम होता है, एफ सिक्स का क्या काम होता है। छह तक मैं आपको बारह की बारह करवाऊंगा। सबसे पहला तो देखो आप एफ वन का क्या काम होता है। अगर बच्चों आप ध्यान से देख पा रहे होगे तो अगर मैं इस एफ को, अगर आप देख रहे होगे, अगर मैं इस एफ को आपस में मिला दूं, एफ को वन से मिला दूं, तो ये एक प्रकार से देखो इधर यहां हमने एफ लिख लिया, और अगर मैं इसको वन को इससे अटैच कर देता हूं तो ये क्या बन गया, एच बन गया, और एच से बन जाएगा हमारा हेल्प करने का काम होता है। सबसे पहले एफ वन का क्या काम होता है, तो एफ वन का काम होता है हेल्प का। अब ये तो आपको पता है हेल्प का काम होता है, लेकिन याद कैसे करें, तो याद करने का मैं आपको ट्रिक बता रहा था कि आप कुछ ना करो, एफ लिखो वन लिखो, एफ को और वन को मिला दो, ये हमने एफ लिख लिया, ये वन लिख लिया, इन दोनों को मिला दे हम तो ये एच बन जाएगा, और H E L P help बना देंगे हम इसका, एच इसी एफ वन की ट्रिक बना लेंगे, ये हेल्प बन जाएगा। तो एफ वन का काम क्या होता है, हेल्प करने का काम होता है। जो आप लोगों की एफ टू होती है बच्चों, अगर आप एफ टू को मिला दोगे, एफ टू को आपस में मिला दो, देखो यहां मैंने एफ लिख दिया और अगर मैं इसके नीचे टू लिख दूं, एफ के नीचे टू लिख दूं तो ये आर हो गया और ये आर से बन जाएगा रीनेम।
जो आर से बन जाएगा वो रीनेम बन जाएगा। अगर प्यारे बच्चों आपको किसी फाइल का नेम चेंज करना है, जो आपने कोई फाइल बनाई है, अगर आपको उस किसी फाइल का नेम चेंज करना है तो उस नेम चेंज करने के लिए कौन सी जो आपकी यूज होगी वो एफ टू की यूज होगी। प्यारे बच्चों किसी भी फाइल को रीनेम करने के लिए एफ टू की का यूज होता है। एफ को लिख लो, ऊपर टू लिख लो, एफ और टू दोनों लिखने के बाद क्या बन जाएगा, इस अगर जो मैं टू से बना देता हूं, मिला देता हूं दोनों को, तो ये एक टाइप का आर दिखाई दे रहा है। जैसे एफ और वन मिलकर एच दिखाई दे रहा था, हेल्प बन गया। एफ और टू मिलकर अगर जो हम बात करें तो इन दोनों से मिलकर आर बन गया, और आर से क्या बन जाएगा, रीनेम बन जाएगा। इस ट्रिक से आप इसको याद कर सकते हो। दोबारा देख लो, एफ, एफ से टू मिला दिया आर, और इससे क्या बन जाएगा, रीनेम बन जाएगा प्यारे बच्चों जी। उसके बाद में आप लोगों का आ जाता है एफ थ्री। अगर मैं थ्री को, अगर आप ध्यान से देखो, अगर मैं थ्री को बात करूं, एफ थ्री की मैं बात करूं, तो थ्री को मैं उल्टा कर देता हूं, और थ्री को उल्टा करने के बाद सी बन जाएगा। थ्री को उल्टा करने के बाद क्या बन जाएगा, थ्री को उल्टा करने के बाद सी बन जाएगा। वैसे तो थ्री का उल्टा कुछ बनता नहीं, वैसे तीन बना लेते हैं हम, ट्रिक है बस खाली। अगर मैं थ्री को उल्टा कर दूं तो ये देखो उल्टा तीन दिखाई देगा, और उल्टे तीन में से अगर जो मैं इसको हटा देता हूं एक डंडी को, अगर मैं उल्टे तीन में से एक डंडी को हटा दूं तो ये सी बन गया, और सी से बन गया सर्च। वैसे सी से बनता नहीं, लेकिन बनाना पड़ेगा हमें, जबरदस्ती बनाना पड़ेगा। कैसे याद करेंगे, एफ थ्री, थ्री को उल्टा कर लो, थ्री का उल्टा ये तीन बन गया, और तीन में से अगर जो हम इसको निकाल दे तो ये सी बन गया, सी से क्या बन गया, सर्च बन जाएगा, S E A R C H, search. अगर जो प-, कोई भी फाइल आपको सर्च करनी है, कोई डाटा आपको सर्च करना है, तो सर्च करने का काम कौन करती है, एफ थ्री की करती है। किसी भी फाइल को, किसी भी डाटा को सर्च करने का काम कौन करती है, एफ थ्री करती है। उसके बाद में एफ फोर का क्या काम होता है, किसी भी प्रोग्राम को, अगर कोई प्रोग्राम चल रहा है और चलते प्रोग्राम को आप बंद करना चाहते हो तो प्रोग्राम को बंद करने के लिए कौन सी की का यूज होता है, प्रोग्राम को बंद करने के लिए। अगर कोई प्रोग्राम आपने खोल रखा है और उस प्रोग्राम को आप बंद करना चाहते हो तो प्यारे बच्चों प्रोग्राम को बंद करने के लिए कौन सी की का यूज होता है, एफ फोर का। एफ फाइव का तो सबसे ज्यादा यूज आपने कर रखा होगा। एफ फाइव को प्यारे बच्चों रिफ्रेश करने के लिए यूज किया जाता है। जो आप रिफ्रेश करते हैं तो रिफ्रेश करने के लिए बार-बार computer को रिफ्रेश किया जाता है, उसके लिए किस की का यूज होता है, एफ फाइव की का यूज होता है प्यारे बच्चों रिफ्रेश करने के लिए। उसके बाद आप लोगों का एफ सिक्स आ जाता है। तो एफ सिक्स किस लिए यूज होता है, वॉल्यूम को, अगर आपको गाने वगैरह चल रहे हैं और उनकी वॉल्यूम को कम करना है तो वॉल्यूम को कम करने के लिए एफ सिक्स का यूज होता है। किसी भी गाने की, किसी मूवी, किसी सॉन्ग को अगर चल रहा है और उसकी अगर जो आप लोगों को वॉल्यूम कम करनी है तो प्यारे बच्चों उसके लिए किसका यूज होता है, एफ सिक्स का यूज होता है। दोबारा देख लो, वन एफ को वन से मिला दो तो वन को मिलाने के बाद एच बन गया, एच से बन गया हेल्प करने के लिए। टू को मिला दो, एफ को टू से मिला दो तो टू का आर बन गया, आर से बन गया रीनेम। अगर तीन को उल्टा कर दो तो सी बन गया, सी से बन गया सर्च। एफ फोर किस लिए यूज होता है? प्रोग्राम बंद करने के लिए। एफ फाइव रिफ्रेश के लिए। एफ सिक्स किस लिए होता है? एफ सिक्स होता है वॉल्यूम को कम करने के लिए। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों अगर मैं बात करूं आप लोगों से एफ, अगर मैं बात करूं आप लोगों से एफ सेवन की, तो एफ सेवन का यूज होता है प्यारे बच्चों सेवन, सेवन में क्या टोनिंग आ रही है? सेवन में एस आ रहा है। अगर मैं सेवन को बात करूं तो सेवन किससे बनता है? एस से, और एस से बन जाएगा स्पेल चेक। अगर मैं बात करूं एस की तो प्यारे बच्चों एस से क्या बन जाएगा? एस से बन जाएगा स्पेल चेक। स्पेलिंग को चेक करने के लिए कोई स्पेलिंग गलत तो नहीं हो गई है, उसको चेक करने के लिए किसका यूज होता है प्यारे बच्चों? तो एफ सेवन का यूज होता है स्पेल चेक के लिए। स्पेलिंग को चेक करने के लिए एस पी ई एल, इसको स्पेल चेक भी कह लो, स्पेलिंग चेक कह लो, किस लिए? स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ सेवन का यूज होता है। उसके बाद में आप लोगों का आ गया एफ एट। एफ एट का यूज किस लिए होता है? ध्यान से सुनना इस बात को। एफ एट का यूज होता है रीबूट करने के लिए। जो अगर जो हम किसी डाटा को रीबूट करना चाहते हैं, computer को रीबूट करना चाहते हैं, तो रीबूट करने के लिए किसका यूज होता है? रीबूट करने के लिए प्यारे बच्चों एफ एट का यूज होता है। क्वेश्चन पूछा जाएगा रीबूट करने के लिए किसका यूज होता है, तो रीबूट करने के लिए एफ एट का यूज होता है। सर जी याद नहीं होगा, ध्यान से देखो। अगर तुम देखोगे यहाँ पे तो ये आप लोगों को एट दिखाई दे रहा है, एट। अगर प्यारे बच्चों मैं इस एट को लेटा दूं, एट को लेटा दो, एट खड़ा है अभी, एट को खड़े होने की बजाय लेटा दो, घेर दो इसने खाट पे, इसका कुत्ते मारने हैं, घेर कहना है तो इसको कुत्ते मारने हैं तो इसको लेटा दो भाई। अगर मैं इसको लेटा देता हूं, मैंने आठ को यहां पर लेटा दिया, तो लेटने के बाद ये डबल ओ दिखाई दे रहा है और डबल ओ के आगे कुछ नहीं लिखना, आर ई बी और यहां पर टी लिख लो, तो इसका मतलब हो गया रीबूट। दोबारा देख लो कैसे याद करेंगे इसको। याद करने के लिए बिल्कुल आसान तरीका है। आठ को हमने लेटा लेना है, इसको एक बार लंबा कर दो यहाँ पे, और अगर प्यारे बच्चों इसको आठ आपको दिखाई दे रहा है, लेटा हुआ आठ दो ओ की तरह दिखाई दे रहा है, एक ओ दूसरा O, single O double O, आपको ये दो ओ की तरह दिखाई दे रहा है। अगर जो मैं इस आर को ई इस सॉरी इसके आगे अगर मैं प्यारे बच्चों इस डबल ओ के आगे आर ई और बी लगा दूं तो ये रीबू और आगे टी लगा दिया तो क्या बन गया रीबूट। अब आसानी से इजी, देखो क्या होता है ना बेटा, क्या होता है, एक फिर आ गए भाई, ये तो उड़ेगी सिमरन गिल, ये, ये कौन, ये भाई साहब ये परी फिर आ गई क्या, ये पापा की परी काले गेल मरी।
ये पापा की परी काले गेल मरेगी। F8 अगर प्यारे बच्चों 8 को हम लौटा दें तो ये लेट गया, इसमें डबल ओ आ रहा है और डबल ओ से क्या बन जाएगा, रिबूट बन जाएगा बच्चों। F8 का रिबूट। F9 का यूज किस लिए होता है, तो आप लिख लेंगे F9 का यूज होता है भाई प्यारे बच्चों ब्राइटनेस को कम करने के लिए, बिल्कुल सही है आपका, ब्राइटनेस को कम करने के लिए F9 का यूज होता है। और प्यारे बच्चों वैसे तो देखिए अलग अलग यूज हो जाते हैं। F9 का यूज एक और भी होता है कि अगर कोई टेक्स्ट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, तुम अपने बताते रहो, पता नहीं तुम कहां कहां से ले आते हो, सबसे इंपॉर्टेंट है कि टेक्स्ट, अगर हमने किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है, अगर हमने किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है तो ये सिलेक्ट टेक्स्ट को लिख लेना, ये सिलेक्ट टेक्स्ट को हटाने के लिए यूज होती है। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चों F9 की, तो ये F9 किस लिए यूज होती है, सिलेक्ट टेक्स्ट को। अगर हमने देखिए क्या हो रखा, किसी सिलेक्ट टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है, बहुत सारे जैसे पैराग्राफ है और उसमें पैराग्राफ में से हमने दो लाइन को किसी को सिलेक्ट कर लिया या एक लाइन को सिलेक्ट कर लिया, तो उस सिलेक्ट लाइन को हटाने के लिए किसका यूज होता है, F9 का यूज होता है प्यारे बच्चों। F9 का किस लिए यूज होता है, सिलेक्ट टेक्स्ट को हटाने के लिए इसका यूज होता है। इसके बाद आप आ जाते हैं F12 का। मेन F12 देख लो, 10 और 11 इतने इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल। अगर जो अब बच्चों आपको मैं बता दूं, ये F9 हो गया, F11 मैंने क्लास में भी आपको ट्रिक से बताया था। अगर F11 देखो यहाँ F11 लिखा हुआ है 11, अगर बच्चों इसके बीच में U और लगा दो तो ये फुल बन गया। अगर तुम F11 जो है, अगर जो इसको F11 के बीच में तुम U लगा दो तो इसके बीच में U लगाकर और बच्चों ये F11 है तो ये फुल बन गया और फुल हो गया फुल स्क्रीन। तो फुल स्क्रीन करने के लिए यूज होता है बच्चों, इसको आप ट्रिक से याद कर सकते हो। अगर आपको स्क्रीन को फुल करना है तो F11 से आप स्क्रीन फुल कर सकते हो। दोबारा मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, ध्यान से सुन लीजिए एक बार। अगर बच्चों <clears throat> देखो F11 है, आप इन ट्रिक इनको ना ट्रिक से याद करो, F जितनी भी फंक्शन की है, F का मतलब फंक्शन की F11। अगर हम यहाँ पे F11 लिख लें और बीच में U लगा दे तो ये फुल बन गया। और फुल स्क्रीन करने के लिए अगर मैं फुल स्क्रीन की बात करूं तो फुल स्क्रीन करने के लिए किसका यूज होता है, F11 का। और F12 का यूज होता है सेव एज करने के लिए। सेव एज करने के लिए किसका यूज होता है, F F twelve का यूज होता है सेव एज करने के लिए। सेव एज करने के लिए किसका यूज हो जाता है, सेव एज करने के लिए F12 का यूज हो जाता है। जितनी भी आप लोगों की फंक्शन की थी बच्चों मैंने आप लोगों को लगभग करवा दी है। F1 का यूज होता है प्यारे बच्चों, आपको बताया गया F1 का हेल्प करने के लिए, 2 का रीनेम करने के लिए, 3 का सर्च करने के लिए, फोर का आ, <clears throat> चल रहे प्रोग्राम को बंद करने के लिए, प्रोग्राम को बंद करने के लिए, और फाइव का जो यूज होता है रिफ्रेश के लिए, सिक्स का वॉल्यूम को कम करने के लिए, सेवन का एस से सेवन, एस से स्पेल चेक, और रिबू एफ एट, एट को लंबा कर लो, एट को लेटा लोगे तो दो नजर आएंगे और दो नज, ओ किस में होते हैं प्यारे बच्चों, रिबूट में होते हैं। रिबूट क्या होता है सर जी? एक तो होता है बूटिंग, एक होता है रीबूटिंग। बूटिंग की प्रक्रिया मैंने आपको एक दिन पिछली वीडियो में बताई थी। जब हम computer को स्टार्ट करते हैं तो computer को स्टार्ट करते ही रोम एक्टिवेट हो जाती है और रोम के अंदर एक प्रक्रिया होती है बायोस। मैंने आपको पढ़ाया था रोम के अंदर कौन सी प्रक्रिया होती है, तो रोम के अंदर बायोस होती है, basic input output system. ROM के अंदर क्या होती है? Basic input output system. और ये जो बायोस की प्रक्रिया होती है ये बूटिंग की प्रक्रिया को कंप्लीट करती है, बूटिंग की प्रक्रिया, बूटिंग की प्रक्रिया को। बूटिंग क्या होता है? जब computer स्टार्ट होता है तो प्यारे बच्चों computer की स्टार्ट होने की प्रक्रिया को, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, जब computer स्टार्ट होता है तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बूटिंग कहते हैं। अगर प्यारे बच्चों computer चल रहा है और उसको अपने रिबूट करना है, एक बार बंद करके दोबारा चालू करना, तो उसको रिबूट की प्रक्रिया कहा जाता है। और रिबूट की प्रक्रिया के लिए क्यों कौन सा यूज होगा? एफ एट का यूज होता है बच्चों। एक होता है बूट बूटिंग, एक होता है रीबूटिंग। तो रीबूटिंग के लिए किसका यूज होता है? एफ एट का यूज होता है। क्लियर है? एफ नाइन का यूज होता है, मैंने आपको अभी अभी बताया सिलेक्ट टेक्स्ट को हटाने के लिए। एफ इलेवन का यूज होता है फुल स्क्रीन करने के लिए। एफ इलेवन, इलेवन के बीच में यू लगा दो, फुल बन गया। और फुल स्क्रीन के लिए किसका यूज होगा? एफ इलेवन। एफ ट्वेल्व का यूज होता है सेव एज के लिए। उम्मीद है आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा। यहां देख लीजिए एक बार आप, यहां मैं आपको बता देता हूं, दोबारा देख लो। अगर हम इसको <clears throat> दोबारा से चर्चा में लेकर आए तो ये आप लोगों की फंक्शन की हो गई। ये जितनी भी मैंने आपको करवाई है सारी की सारी बारह की बारह फंक्शन की करवा दी मैंने आपको computer की। अगर मैं बात करूं एस्केप की, ये रही प्यारे बच्चों, अगर आप कोने में देखना चाहो तो ये कोने में देख सकते हैं, कोने में एस्केप की होती है। इसका क्या काम होता है? तो ये जो अचानक से स्क्रीन पर चल रहा होता है, स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को बंद करने के लिए होती है बच्चों ये। अगर स्क्रीन पर कोई चल रहा है तो स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को बंद करने के लिए, स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को बंद करने के लिए यूज होती है। याद रखना, चल रहे प्रोग्राम को, चल रहे प्रोग्राम को, प्रोग्राम को बंद करने के लिए यूज होती है। मान लीजिए आप स्क्रीन पर कुछ देख रहे हैं, चैटिंग वैटिंग कर रहे हैं या कुछ और देख रहे हैं, आ, आ, कोई फोटोज वगैरह देख रहे हैं, कोई लड़की से चैट कर रहे हैं, किसी लड़की की फोटो देख रहे हो, वो उधर से हेलो बेबी, या पुरानी यादों में खोए हो, किसी की यादों में खोए हुए हो, आ, एक लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था, मतलब कि आप किसी की यादों में खोए हो, आराम से देख रहे हो, इतने में बाबू आ गया या माँ आ गई, आराम दे, दे, देख लिया तुम्हें, तो तुम एकदम से माता पिता को देखते ही स्क्रीन को बंद करने भागते हो। तो जैसे ही अगर जो देख लिया हो ये तो गड़बड़ हो गई, तो तुम स्क्रीन को बंद करने भागते हो। तो उस पर स्क्रीन पे हाथ रखने की जरूरत नहीं है, उसको बंद करने की जरूरत नहीं है, उसको कहाँ पटकोगे, ऐसे रजाई में भी नहीं दुबका सकते, इतना बड़ा computer होता है। तो कुछ नहीं करना, एस्केप बटन दबा दो। एस्केप, एस्केप बटन दबाते ही स्क्रीन पर जो भी चल रहा है वो खत्म हो जाता है। तो स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को एंड करने के लिए किसका यूज होता है? स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को एंड करने के लिए एस्केप का यूज होता है, याद रखना। अगर कुछ भी चल रहा है, कोई गड़बड़ हो रही है, किसी से वार्तालाप चल रही है, फोटो वाटा देख रहे हैं, मिस you सोना बेबी को मिस कर रहे हैं, तो उसको एकदम से आप फोटो देख रहे हैं उसकी, और अगर जो माता पिता आ जाएं तो आप एस्केप बटन दबाकर उसको बंद कर सकते हैं। ये एस्केप का बटन इसलिए यूज होता है। उसके बाद प्यारे बच्चों मैंने आपको आ, दो टोंगल की बताई थी, एक कैप्स लॉक बताया था और एक आप लोगों को आ, जो है न्यूमेरिकल लॉक बताया था। उसके बाद आप लोगों को देखो ये रहा एन एल लिखा हुआ है, न्यूमेरिकल लॉक लिखा हुआ है, और एक कहीं ना कहीं आप लोगों को मिल जाएगा कैप्स लॉक। अब ये देखो टैब लिखा हुआ, टैब, टैब बटन का किस लिए यूज होता है तो लिख लेंगे। अगर टैब बटन की मैं बात करूं तो कर्सर को मूव करने के लिए, एक तो कर्सर जो आपका मूव होता है तो किससे होता है? कर्सर मूव आप लोगों का माउस से होता है। अगर आपकी माउस काम करना छोड़ दे और आपको कर्सर को थोड़ा बहुत मूव करवाना है तो आप प्यारे बच्चों कर्सर को मूव करवाने के लिए टैब बटन का भी यूज कर सकते हैं, याद रखना। या फिर आपने देखा हो कुछ राइटिंग कर रही होते हैं और यहाँ पे एक डंडा आता है, इसको हम बार बार जैसे कुछ लिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे सोनू लिख रहे हैं और सोनू लिखकर हमें इसको आगे लेकर जाना है या इसको रफ करना, तो यहाँ पर एक कर्सर आ जाता है या एक ये वाला कर्सर आ जाता है। तो इस कर्सर को मूव करवाने के लिए किसका यूज होता है? कर्सर को मूव करवाने के लिए प्यारे बच्चों टैब बटन का यूज होता है। टैब, टैब बटन का यूज किस लिए होता है? तो टैब की का यूज होता है कर्सर को मूव करवाने के लिए। अच्छा, उसके बाद में लगभग मैंने आपको फंक्शन की सारी थी जितनी भी, एक ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करती थी। अच्छा, ये लड़की को, लड़की को प्यार करती थी, कैसा जमाना आ गया भाई, लड़की लड़की को प्यार कर रही है। इतने सारे लड़के हैं बेटा, दुनिया भर के हैं, कर लो, है ना। ये देख ले भाई क्या क्या जमाना देखना पड़ेगा हमें। एक प्यारे बच्चों आपकी पंक्चुएशन की होती है, भी लिख लेना, पंक्चुएशन की। सर जी पंक्चुएशन की कौन सी होती है? तो आपको ये बोर्ड पर दिखाई दे रही होंगी, जिनमें ये कोलम, जिनमें ये कोलम आता है, कोमा आ जाता है, सेमी कोलन आ जाता है। जो आप लोगों की प्यारे बच्चों ये कोमा, सेमी कोलन, कोलन ये आ गए आप लोगों के, जो आप लोगों के कोमा, कोलन, सेमी कोलन वगैरह वगैरह आते हैं, इनको कौन सी की कहते हैं? पंक्चुएशन की कहते हैं। पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि इन कीबोर्ड पर बनी किस की को पंक्चुएशन की कहते हैं। तो जो आप लोगों की कोमा, सेमी कोलन, जो सेमी कोलन ऊपर लगा होता है, कोमा, सेमी कोलन आदि जो की होती है, जो सिंबल होते हैं, इनको जो यूज करने के लिए की होती है उसको कौन सी की कहते हैं? पंक्चुएशन की कहते हैं। कोमा, सेमी कोलन आदि को पंक्चुएशन की कहा जाता है। उसके बाद अगर जो आप लोग इसको देखोगे, ये आपको दिखाई दे रहा है लेस देन, ग्रेटर देन, ये जो लेस देन का, ग्रेटर देन का आपको सिग्नल दिखाई दे रहा है, ये जो आप लोगों को प्यारे बच्चों मार्क वगैरह दिखाई दे रहे हैं जितने भी ये, इनको इसको क्या कहते हैं सर जी? तो इसको प्यारे बच्चों सिंबॉलिक की कहते हैं, सिंबॉलिक, इसको सिंबॉलिक की कहा जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए, अगर computer के ऊपर कीबोर्ड के ऊपर जो की बनी होती है, जो कोमा और सेमी कोलन होता है, उनको क्या कहते हैं? तो कोमा और सेमी कोलन को पंक्चुएशन की कहते हैं, पंक्चुएशन की। अगर पूछ ले आप लोगों से जो less than, greater than, hash, जो ये हैशटैग आप लगाते हैं, हैशटैग होता है, स्टार होता है, स्टार का बटन होता है, हैज हो गया, स्टार हो गया, लेस देन हो गया, ग्रेटर देन हो गया, तो ये कौन सी की होती है? तो आप लिख लेना ये सिंबॉलिक की होती है। ये सारी की सारी सिंबॉलिक की होती है, जो सिंबल बनाने के काम आती है उनको सिंबॉलिक की कहते हैं। Star, hash, less than, greater than, ये सिंबॉलिक की, कोमा सेमीकोलन ये कौन सी की होती है? पंक्चुएशन की होती है। ये आप लोगों का लगभग मैंने आप लोगों को कीबोर्ड के जितने भी बटन थे, जितने भी उसके यूज थे, जो पेपर में आने की संभावना रहती है, उसको मैंने आपको बता दिया प्यारे बच्चों। फिर भी आप लोगों को एक आप लोगों की क्या कहते हैं कैप्स लॉक और होती है, वो भी लिख लेना। कैप्स लॉक किस लिए यूज होती है? तो कैप्स लॉक किसी भी कैप अक्षर को बड़ा करने के काम आती है। जो कीबोर्ड के ऊपर आप कोई टाइपिंग कर रहे हैं, स्क्रीन पर कोई टाइपिंग कर रहे हैं, और अगर, अगर आपको कोई अ, अक्षर को बड़ा करना है, किसी शब्द को बड़ा करना है, तो आप कैप्स लॉक दबाकर, जो प्यारे बच्चों आपका कैप्स लॉक का बटन होता है उसको ये, ये जो ये, ये लॉक वाला बटन है इसको कैप्स लॉक कहा जाता है। इसमें लिखा नहीं हुआ, कहीं कीबोर्ड के अंदर यहाँ लिखा आता है कैप्स लॉक। तो ये जो कैप्स लॉक का बटन होता है ये किसी भी अक्षर को बड़ा करने के लिए काम आता है, कैप्स लॉक का काम। ठीक है प्यारे बच्चों, उसके बाद हाँ जी हाँ जी सेमी कोलन ये सारा मैंने आप लोगों को बता दिया है लगभग लगभग। आप लोग इसके बाद देखेंगे अगला जो हमारा है वो आ जाता है बच्चों। <clears throat> इसके बाद एक मिनट, इसके बाद हमारा आ जाता है अगला जो होता है, जो आपका इनपुट डिवाइस है वो माउस आ जाता है। माउस लिख लेंगे फटाफट। अगला इनपुट डिवाइस कौन सा हमारा? माउस। माउस, माउस क्या होता है? ये पेपर में हरियाणा पुलिस के पेपर में भी आया है, बैंकिंग के पेपर में भी आया है, एक बार ये केवीएस के पेपर में भी आया हुआ क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, और शायद मुझे लगता है दिल्ली पुलिस ऑनलाइन एग्जाम में भी आया था। यह एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है, यह एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है। ये पेपर में पूछा गया था कि माउस क्या होता है, तो माउस प्यारे बच्चों एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है। लिख लेंगे माउस क्या आता है, तो माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है जो किसी भी चीज को पॉइंट करने के, उसको मार्क करने के, यानी कि उसको टच करने के काम आता है। तो प्यारे बच्चों माउस एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस होता है। कितने प्रकार की माउस होती है सर? तो तीन प्रकार की माउस होती है बच्चों। एक होती है मैकेनिकल माउस, एक होती है आप लोगों की मैकेनिकल, मैकेनिकल माउस, एक आप लोगों की मैकेनिकल माउस हो जाती है, मैकेनिकल माउस लिख लेंगे, ये पहले आया करती थी अब नहीं आती है मैकेनिकल माउस। एक आप लोगों की ऑप्टिकल माउस होती है, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल माउस होती है प्यारे बच्चों। एक आप लोगों की होती है कॉर्डलेस माउस, कॉर्डलेस माउस। तीन प्रकार की माउस होती हैं, तीनों प्रकार की माउस आप लिख लेंगे यहाँ पे कौन कौन सी माउस होती हैं। तो एक तो होती है बच्चों आप लोगों की मैकेनिकल माउस, एक होती है ऑप्टिकल माउस, एक होती है आप लोगों की कॉर्डलेस माउस। ये तीनों माउस में क्या फर्क होता है तो ये आप याद रखना। पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होती है, तीन प्रकार की माउस होती है, मैकेनिकल माउस, ऑप्टिकल माउस और आप लोगों की कॉर्डलेस माउस। तो आप अगर जो यहाँ पर देखना चाहें तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा एक, <clears throat> एक मिनट। यहाँ पर बच्चों आप इसको देखिए, ये आपकी माउस हो गई। अब इस माउस के अंदर कितने बटन होते हैं, पहला क्वेश्चन तो यहां से उठेगा। माउस के अंदर टोटल तीन बटन होते हैं। देखिएगा माउस के अंदर टोटल कितने बटन होते हैं, तो माउस के अंदर तीन बटन होते हैं। एक होता है लेफ्ट का, एक होता है राइट का, और जो आपको ये बीच में दिखाई दे रहा है ये स्क्रॉल का बटन होता है। तीन बटन होते हैं माउस के अंदर, दोबारा देख लीजिए। एक होता है प्यारे बच्चों ये लेफ्ट, ये वाला आपका राइट का, और ये जो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रॉल का बटन होता है। तीन, तीनों बटनों के काम पूछ लिए जाते हैं। तो प्यारे बच्चों किसी भी आइकन को सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट बटन का यूज होता है, लिख लेंगे। लेफ्ट बटन का यूज किस लिए होता है, किसी भी आइकन को या किसी भी प्रोग्राम को सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट बटन का यूज होता है। किसी भी प्रोग्राम की प्रॉपर्टी देखने के लिए राइट बटन का यूज होता है। दोबारा देख लो, किसी भी प्रोग्राम को सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट बटन का यूज होता है, सिलेक्ट करने के लिए लेफ्ट बटन का यूज होता है। किसी भी प्रोग्राम को प्रॉपर्टी चेक करने के लिए, किसी भी प्रोग्राम की प्रॉपर्टी चेक करने के लिए प्यारे बच्चों किसका यूज होता है, तो किसी भी प्रोग्राम की प्रॉपर्टी चेक करने के लिए राइट बटन का यूज होता है। और बीच वाला जो बटन होता है, माउस के अंदर तीन बटन होते हैं, लेफ्ट, राइट और स्क्रॉल। बीच वाला जो स्क्रॉल का बटन होता है उसका यूज किस लिए होता है, तो स्क्रॉल बटन का यूज होता है प्यारे विद्यार्थियों स्क्रॉल करने के लिए। स्क्रॉल बटन का यूज किस लिए होता है, तो स्क्रॉल का बटन होता है स्क्रॉल करने के लिए। क्या स्क्रॉल करने के लिए सर, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल? तो याद रखना प्यारे बच्चों ये वर्टिकल स्क्रॉल करता है, वर्टिकल, ये वर्टिकल स्क्रॉल करने के काम आता है। सर वर्टिकल क्या होता है और हॉरिजॉन्टल क्या होता है? अगर प्यारे बच्चों आपने देखा हो computer के अंदर ऐसे, अगर आपने देखा हो ऐसे, ये एरो का निशान बना होता है ऐसे। अगर आपको स्क्रीन को, जैसे मैं इसकी बात करूं, इसको मैं इधर से उधर लेकर जाना चाहता हूं, तो ये ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल कर रहा हूं मैं, इसको हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल कर रहा हूं।
लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट लाना हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल कहलाता है। अगर प्यारे बच्चों मैं इसी माउस को एक बार ऊपर एक बार नीचे लेकर जाता हूं तो ये कौन सा स्क्रॉल होता है? ये वर्टिकल स्क्रॉल होता है। दोबारा देख लीजिए, अगर मैं इसको प्यारे बच्चों एक बार इधर एक बार उधर करता हूं तो ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल है। अगर मैं इसको एक बार ऊपर एक बार नीचे करता हूं तो ये वर्टिकल स्क्रॉल है। याद रखना प्यारे बच्चों, जो हमारा स्क्रोलिंग का काम होता है इस बटन का, ये जो बटन है इसका स्क्रॉल करने का काम होता है, तो ये क्या स्क्रॉल करता है? ये प्यारे बच्चों वर्टिकल स्क्रॉल स्क्रॉल करता है, न कि हॉरिजॉन्टल। ये वर्टिकल स्क्रॉल करने का काम आता है। माउस जो होता है आपका तीन बटन होते हैं, लेफ्ट किसी भी प्रोग्राम को सिलेक्ट करने के लिए, जो राइट होता है आप लोगों का, लेफ्ट किसी भी प्रोग्राम को सिलेक्ट करने के लिए होता है प्यारे बच्चों, राइट जो होता है वो प्रोग्राम की प्रॉपर्टी और स्क्रॉल करने के लिए किस बटन का यूज होता है? स्क्रॉल का यूज होता है। अब मैंने आपको बताया था माउस तीन प्रकार की होती है। एक माउस होती है आप लोगों की कौन सी? आप लोगों की होती है ऑप्टिकल माउस। ऑप्टिकल माउस कौन सी होती है? पहले मैं आपको बता दूं, ये ऑप्टिकल माउस है जो तुम्हारे सामने है। सर जी ऑप्टिकल माउस की क्या विशेषता है? तो बच्चों ऑप्टिकल माउस की ये विशेषता होती है कि इसके अंदर लाइट होती है। ये जो आपको लाइट दिखाई दे रही है, जो आपको लाइट दिखाई दे रही है, ये लाइट दिखाई दे रही है, ये लाइट के माध्यम से चलती है। ऑप्टिकल माउस क्या होती है? जिस माउस में कर्सर, ध्यान से सुनना, जिस माउस में कर्सर लाइट के माध्यम से मूव करता है, जिस माउस में कर्सर लाइट के माध्यम से मूव करता है उसे हम ऑप्टिकल माउस कहते हैं। इस माउस के नीचे अगर बच्चों मैं इस माउस की बात करूं तो इस माउस के नीचे एक लेजर बीम लगे होते हैं। क्वेश्चन आता है कि ऑप्टिकल माउस में कर्सर किस माध्यम से मूव करता है, तो ऑप्टिकल माउस में कर्सर लेजर बीम के माध्यम से मूव करता है। इसके अंदर प्यारे बच्चों लेजर बीम लगे होते हैं, जो आपके लेजर बीम लगे होते हैं इस माउस के नीचे लगे होते हैं। ये जो आपको रेड रेड लाइट देख दिखाई दे रही है, कभी आपके हाथ में जो माउस होगी तो उस माउस को आप एक बार देखना <clears throat> इस यहाँ पे, अरे माउस निकाल के देना। अगर जो मैं इस माउस की बात करूं तो इसके नीचे एक लाइट जली दिखाई देगी, और जब आपको ये लाइट जलती हुई दिखाई देगी तो उस जो जलती हुई लाइट है उसी के माध्यम से कर्सर मूव करता है, उसको ऑप्टिकल माउस कहते हैं। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चों मैकेनिकल माउस की, तो मैकेनिकल माउस कौन सी होती है? मैकेनिकल माउस मैं आपको दिखाना चाहूंगा, पहले आप इसको एक मिनट देख लीजिए। <clears throat> देखो अगर मैं ये देखो मेरे हाथ में एक माउस है, शायद आपको दिखाई दे रही हो, तो इस माउस के अंदर ये एक लाइट जल रही है, ये देखो एक लाइट जल रही है, इस माउस के अंदर एक लाइट जलती हुई दिखाई देगी आप लोगों को, शायद जलती हुई दिखाई दे रही हो तो अगर इसके अंदर लाइट जलती हुई दिखाई दे रही है आपको, तो इसी लाइट के माध्यम से कर्सर मूव करता है। इसी लाइट, इसी लाइट को लेजर बीम कहा जाता है। ऑप्टिकल माउस कौन सी होती है? जिस माउस में कर्सर लेजर बीम के माध्यम से मूव करता है उसको प्यारे बच्चों इसको ऑप्टिकल माउस कहते हैं। पहले एक माउस आया करती थी मैकेनिकल माउस, अभी मैं दिखा दूँगा आपको स्क्रीन पर। उसके नीचे क्या लगा होता था, उसके नीचे एक बॉल लगी होती थी और जो कर्सर होता था बॉल के माध्यम से मूव करता था। इन दोनों में एक फर्क होता है। एक माउस होती है जिसमें नीचे बॉल लगी होती है, तो जिस माउस में नीचे बॉल लगी होगी वो ऑप्टिकल माउस, सॉरी मैकेनिकल माउस होगी। उसमें क्या होता है, उसमें जो कर्सर मूव करेगा वो रबड़ के माध्यम से मूव करेगा। आपने देखा होगा एक रबड़ के नीचे हम माउस पैड रख लेते थे। अभी ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है माउस पैड वाला। माउस के नीचे क्या यूज होती थी, माउस पैड यूज होती थी और उस पैड के ऊपर हम ऐसे ऐसे घुमाते थे तो वो बॉल घूमती थी और जैसे जैसे वो बॉल घूमती थी वैसे वैसे प्यारे बच्चों आपका कर्सर मूव करता था। अब इसको देखो, इसमें आप लोगों को ये कर्सर दिखाई दे रहा होगा, इसमें ये कर्सर मूव कर रहा है स्क्रीन के ऊपर। ये किस माध्यम से मूव कर रहा है ये कर्सर, देखो ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये कर्सर जो मूव कर रहा है स्क्रीन के ऊपर, ये मूव कर रहा है ऊपर देखो माउस के ऊपर यहाँ पे, तो ये जो कर्सर मूव कर रहा है ये लेजर बीम के माध्यम से मूव कर रहा है। तो ये कौन सी माउस है, ये ऑप्टिकल माउस है। अगर इसी में हम मैकेनिकल माउस लेकर आते हैं तो उसके नीचे एक रबड़ लगी होती थी, जो रबड़ लगी हुई माउस होती थी उसको प्यारे बच्चों हम बोलते थे, आ, रबड़ लगी हुई माउस को हम मैकेनिकल माउस कहते हैं। तो दो प्रकार की माउस होती हैं, एक ऑप्टिकल और एक मैकेनिकल। तीसरी माउस कौन सी होती है सर जी? तो तीसरी माउस प्यारे बच्चों होती है, मैं आपको बता देता हूं तीसरी माउस कौन सी होती है। <clears throat> तीसरी माउस आप, आप लोगों की होती है कॉर्डलेस माउस। तीसरी माउस आपकी कॉर्डलेस माउस होती है। ये रही आप लोगों की कॉर्डलेस माउस, शायद आप लोगों को दिखाई दे रही होगी स्क्रीन के ऊपर, ये कॉर्डलेस माउस होती है। सर जी ये क्या होती है कॉर्डलेस माउस? इसमें तार नहीं होती, ये वायरलेस माउस होती है प्यारे बच्चों। जिस माउस के अंदर तार नहीं होती उस माउस को हम क्या कहते हैं, कॉर्डलेस माउस कहते हैं। ये एक वाईफाई सिग्नल के माध्यम से प्यारे बच्चों कर्सर को मूव करवाती है। ये एक सिग्नल के माध्यम से, जैसे वाईफाई सिग्नल होते हैं तो एक वाईफाई सिग्नल के माध्यम से, एक सिग्नल के माध्यम से इसमें कर्सर मूव करता है। आजकल यही माउस ज्यादा चल रही है मार्केट के अंदर, 500 600 या 1000 रुपए की बढ़िया माउस आ जाती है ये कॉर्डलेस माउस। कॉर्डलेस माउस की खास बात क्या होती है कि इसमें तार नहीं होती, ये वायरलेस माउस होती है। वायरलेस माउस को कॉर्डलेस माउस कहा जाता है। तीन प्रकार होते हैं, मैकेनिकल माउस जिसमें नीचे रबड़ होती है, ऑप्टिकल माउस जिसमें नीचे लेजर बीम होती है, और कॉर्डलेस माउस जो होती है जिसमें तारें नहीं होती, एक वाईफाई के माध्यम से ये मूव करती है, इसको हम कॉर्डलेस माउस कहते हैं। क्लियर है प्यारे बच्चों? अच्छा, माउस के अंदर एक चीज होती है, माउस के अंदर एक ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन आता है। ये अभी हाल ही में पेपर में आया हुआ था। ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है, हाल ही में बिल्कुल जस्ट अभी पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। Drag and drop, drag and drop क्या होता है, लिख लेंगे ये ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है। Drag and drop, drag and drop. तो बच्चों ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है मैं आपको बताना चाहूंगा।
किसी भी, जैसे मान लीजिए ये मैं आपको बताऊं, इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया इसको, तो ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है, इसको यहां से सिलेक्ट करके माउस के माध्यम से और इसको कहीं और छोड़ देना। किसी भी आइकन को सिलेक्ट करके, ये लिख लेना ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है, किसी भी आइकन को सिलेक्ट करके उसको एक जगह से दूसरे स्थान पर ले जाकर ड्रॉप कर देना क्या कहलाता है, ड्रैग एंड ड्रॉप। ये आया हुआ पेपर के अंदर, ड्रैग एंड ड्रॉप क्या होता है, किसी भी आइकन को पकड़कर माउस के माध्यम से किसी भी आइकन को पकड़कर एक जगह से दूसरी जगह ड्रॉप कर देना क्या कहलाता है, ड्रैग एंड ड्रॉप कहलाता है। ये प्यारे बच्चों आपका माउस हो गया। माउस, माउस का आविष्कार किसने किया था, तो माउस का आविष्कार डगलस ने किया था। लिख लेंगे प्यारे बच्चों, माउस का आविष्कार किसने किया था, तो माउस का आविष्कार डगलस ने किया था, डगलस ने। बिल्कुल पहले होते थे दीपक तंवर जी, रबड़ वाली माउस होती थी, उसके बाद फिर वो ऑप्टिकल माउस जो मैंने वो दिखा दी वो आ गई। अब वर्तमान में इसका, इस माउस का प्रचलन है जो ये हम आपके सामने दिखाई दी थी, अब ये वर्तमान में ये माउस प्रचलित है, ये कॉर्डलेस माउस होती है। तो ये आप लोग थोड़ा सा इसको याद रखना। उसके बाद में आपकी आ जाती है, अरे रुक जा, ये हो गई आप लोगों की माउस। माउस के बाद प्यारे बच्चों आपका अगला क्या आ जाता है सर जी, तो माउस के बाद प्यारे बच्चों अगला आप लोगों को आ जाता है डिजिटाइजर। अगला जो आपका इनपुट डिवाइस है बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपर में आया है, डिजिटाइजर। लिख लेंगे डिजिटाइजर, डिजिट, डिजिटाइजर। ये डिजिटाइजर क्या होता है सर जी? डिजिटाइजर प्यारे बच्चों एक ग्राफिक जो इनपुट डिवाइस होता है, एक ग्राफिक टैबलेट होती है। लिख लेंगे, यह एक ग्राफिक टैबलेट टैबलेट होती है। यह एक प्रकार का ग्राफिक टैबलेट होता है, ग्राफिक टैबलेट होता है। सर जी ग्राफिक टैबलेट, टैबलेट मैंने आप लोगों को कल परसों पढ़ाया था, ये ग्राफिक टैबलेट होता है। इसके ऊपर क्या होता है, आप लोगों के हाथ में एक टैबलेट होगा, एक फोन टाइप में होगा, और उसके ऊपर एक स्टाइलस होता है। उससे आप स्टाइलस से जो भी चीज बनाओगे, जो भी डिजाइन बनाओगे, वही डिजाइन आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। ध्यान से सुनना, डिजिटाइजर क्या होता है? डिजिटाइजर एक ग्राफिक टैबलेट होता है, उसके ऊपर आप यदि कोई ग्राफ बनाते हो, उसके ऊपर आप कोई डिजाइन बनाते हो, जो भी डिजाइन तैयार करते हो, वही डिजाइन सेम टू सेम आपकी किस में आ जाएगा, स्क्रीन के अंदर आ जाएगा। इसका यूज किसमें होता है सर जी? तो इसका यूज होता है कैड में, यूज होता है कैड में, computer एडेड डिजाइनिंग। लिख लेंगे प्यारे बच्चों, डिजिटाइजर का यूज कहां होता है? तो इसका यूज होता है कैड में। कैड क्या होता है sir ji? Computer aided designing, computer aided designing. CAD के अंदर किसका यूज होता है? कैड के अंदर डिजिटाइजर का यूज होता है। डिजिटाइजर के अंदर कैड का यूज होता है, computer aided designing. Computer aided designing में यूज करते हैं इसको। सर जी कहां यूज किया जाता है?
जैसे बच्चों इसका एग्जांपल दूं आप लोगों को, जैसे आपने एक नाटक आया करता था पहले शका लाका बूम बूम, यो अंकित देखा करता शका लाका बूम बूम। शका लाका बूम बूम वो एक लड़का होता था, उसके पास एक पेंसिल होती है उसके बैग में, गुड़िया वाली पेंसिल। वो उस पेंसिल से कॉपी के ऊपर जो भी बनाता था वही चीज़ पेश हो जाती थी। समोसा बनाया समोसा आ गया, ब्रेड बनाया ब्रेड आ गया, वो क्या साइकिल बनाई साइकिल आ जाती थी, कार बनाई कार आ जाती थी। जो भी चीज़ वो उसके अंदर बनाता था, पैसों से भरा बैग बनाया तो पैसों से भरा बैग आ गया। अंकित नु कह रहा है बोला जी मेरे तभी दुआ दो इसी पेंशन तो स्वाद आ जाएगा, इसी पेंशन आंदे मैं तो एक छोरी बनाऊंगा बोले जी सबसे पहले, है ना। हाँ पापा की परी बनाओगा ये सबसे पहले तो तुरंत तुरंत प्रभाव से तने छोरी ज्यादा दिक्कत हो रही, मैं दिखा शॉर्टेज हो रही है। चलो इधर देखो, तो मैंने क्या बोला, डिजिटाइजर। डिजिटाइजर क्या होता है? डिजिटाइजर होता है एक ग्राफिक होता है, और ग्राफिक के ऊपर प्यारे बच्चों एक ग्राफिक टैबलेट होता है, उसके ऊपर आप जो भी डिजाइन बनाओगे, जैसे शाका लाका बूम बूम वाली में जो भी डिजाइन बनाता था, जो भी चीज बनाता था वही आ जाती थी, तो वो तो रियल में आ जाती थी। यहाँ पर आप जो भी चीज डिजिटाइजर में बनाओगे, उसके ऊपर बनाओगे, वो सारी की सारी चीज आपकी स्क्रीन के अंदर आ जाएगी, आपको दिखाई देगी। इसका यूज कहाँ होता है सर जी? तो बड़े बड़े बिल्डर लिख लो, बड़े बड़े बिल्डर, बड़े बड़े बिल्डर, कार डिजाइनर, बड़े बड़े बिल्डर, कार डिजाइनर इसका यूज करते हैं प्यारे बच्चों। बड़े बड़े बिल्डर, कार डिजाइनर, इसके जैसे कि बिल्डर बिल्डिंग का डिजाइन बनाने में, कार डिजाइनर जैसे कार का डिजाइन बनाने में, कार के मैकेनिकल पार्ट बनाने में इसका यूज करते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बड़े बड़े बिल्डर किसका यूज करते हैं? डिजिटाइजर का यूज करते हैं बिल्डिंग का डिजाइन तैयार करने में। कार जो डिजाइनर होते हैं, जो कार के नई नई डिजाइन तैयार करते हैं, पहले आपने देखा एक मारुति कार आया करती थी 800, आजकल दुनिया भर की कार आ गई, एक से एक डिजाइन आ गया, छोरियां देखती रहती हैं कार को देखते हुए, वाओ कितनी अच्छी कार हो, my God wow कितनी अच्छी कार है, कितनी देखो ना अपना ये काला कितनी सुंदर कार लेकर आया, अपना अपना महिपाल कितनी सुंदर कार लेकर आया है ना। तो ये देख के पूरा रीझ जाती है, उसके ऊपर फिदा हो जाती हैं, वाह कितनी सुंदर कार है। जैसे वो टार्जन मूवी देखी हो तुमने, वो टार्जन मूवी वाले लड़के ने कार बनाई थी अपने बाबू की कबाड़े में तले के, कबाड़े में तो एक कार ले आया था वो, और उसका उसने पूरा नक्शा ही चेंज कर दिया था, कसुती बनाई थी। फिर वो जब उसको कॉलेज में लेके गया था ब्लू वाली कार को, तो वो एक गुंडा कहता है ये कार नहीं हाहाकार है, कार नहीं है हाहाकार है। तो वो कार का डिजाइन तैयार करने में जो बड़े बड़े कार डिजाइनर होते हैं, उसके कार के मैकेनिकल पार्ट बनाने में, कार के जो मैकेनिकल पार्ट होते हैं इनको बनाने में किसका यूज किया जाता है? तो इनको बनाने में डिजिटाइजर का यूज किया जाता है। बिल्डर बिल्डिंग बनाने में, बिल्डिंग का डिजाइन तैयार करने में, कार डिजाइनर कार का डिजाइन तैयार करने में, और मैकेनिकल मैकेनिकल पार्ट बनाने में डिजिटाइजर का यूज करते हैं। ये भी डिजिटाइजर भी क्या होता है, एक इनपुट डिवाइस होता है प्यारे बच्चों। ऑनलाइन भी अंकित पे ही पॉइंट मारो हो सर। अच्छा ऑनलाइन भी इससे पहले लगे अंकित पे पॉइंट, ओ हो हो, ऑफलाइन भी। अब तो बूंदा सिर में दर्द हो रहा है भाई कति।
सिर में दर्द हो गया आज तो, नजर लगी किसी रंडवे की, है ना, किसी रंडवे की नजर लगी। हाँ वो एक गाना नहीं आया था, मेरी एडी रोज खुजावे नजर लगी किसी रंडवे की, है ना। सर गर्ल्स को टारगेट रखते हो? नहीं, मैंने गर्ल्स को कहाँ टारगेट किया, मैंने तो अंकित को टारगेट किया है, गर्ल्स को कहाँ टारगेट किया है? अंक नहीं, एक मिनट, आपका कहने का मतलब क्या है, अंकित गर्ल है? नहीं, अंकित कहाँ लड़की दिख रहा आप लोगों को? अरे यार हद की बात है, मैं तो अब भाई साहब मैं कहाँ से, अरे इतना शरीफ आदमी हूं मैं, लड़कियों को कहाँ से टारगेट रखता हूं मैं? मैंने तो अंकित पे पॉइंट मारा है, आपका कहने का भाव ये है कि अंकित लड़की है। अरे दादा क्या जमाना आ गया है। चलिए डिजिटाइजर के बाद अच्छा एक क्वेश्चन आ जाता है, सबसे ज्यादा डिजिटाइजर कौन बनाता है? तो सबसे ज्यादा डिजिटाइजर वह कौन कंपनी बनाती है? सबसे ज्यादा डिजिटाइजर कौन बनाता है? तो लिख लेंगे सबसे ज्यादा डिजिटाइजर, सबसे ज्यादा डिजिटाइजर वह कौन कंपनी बनाती है? एक वैकोन कंपनी आती है जो सबसे ज्यादा क्या बनाती है, डिजिटोर डिजिटाइजर बनाती है। कार वाली बात पे हंस रहे हैं, कौन सी कार वाली? रितु सांगवान कौन सी कार वाली बात, मतलब कार वाली बात, अच्छा अच्छा लाल कार वाली बात, जो हाहाकार, कार नहीं ये हाहाकार है, अच्छा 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 वो टार्जन मूवी वाली। चलो डिजिटाइजर के बाद में आप लोगों का अगला जो आ जाता है वो आ जाता है प्यारे बच्चों आपका ट्रैक बॉल। अगर जो आपको डिजिटाइजर देखना है तो मैं आपको डिजिटाइजर दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को ट्रैक बॉल भी दिखा दूंगा। <clears throat> ये होता है भाई आपका, आपका डिजिटाइजर, देखो दिखा देते हैं आपको, अरे रुक जाना, ये देखिए ये बच्चों आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये डिजिटाइजर होता है, इसको डिजिटाइजर बोलते हैं, ये होता है डिजिटाइजर, देख लो एक बार। <clears throat> ये आपको शायद नजर आ जाएगा यहाँ पे, ये होता है डिजिटाइजर, ये डिजिटाइजर होता है बच्चों, ये रहा, ये देखो यहाँ पे ये होता है डिजिटाइजर। ये देखो इसके ऊपर पेन रखा हुआ है और इस पेन से अगर जो आप इसके ऊपर कुछ भी ड्रॉ करोगे, जैसे ही आप पेन से कुछ भी ड्रॉ करोगे, इस पे लड़की लड़का जो आप लोग कुछ भी ड्रॉ करोगे इस पे वही आ जाएगा जो आप ड्रॉ करोगे। तो ये एक प्रकार का क्या होता है, डिजिटाइजर होता है, इसको याद रखना प्यारे बच्चों, डिजिटाइजर होता है ये एक प्रकार का। इसके बाद में आ जाता है आप लोगों का अगला जो आ जाता है वो क्या आ जाता है सर जी, अगला आपका आ जाता है आ, अभी जो मैं बता रहा था आपको जॉयस्टिक।
जॉयस्टिक, एक मिनट, जॉयस्टिक नहीं, जॉयस्टिक भी एक इनपुट डिवाइस होता है, लेकिन अभी हम देखेंगे ट्रैक बॉल। ट्रैक बॉल दिखा देता हूँ, फिर उसके बारे में बता दूँगा। गेमिंग वगैरह में यूज होती है ट्रैक बॉल। <clears throat> ये रही, ये एक ट्रैक बॉल होती है, गेमिंग वगैरह में यूज होती है ट्रैक बॉल। ये भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है बच्चों। ये ट्रैक बॉल होती है, ये भी एक माउस का काम करती है, देखो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही होंगी। ये भी एक टाइप की माउस होती है ट्रैक बॉल। इसमें क्या करना होता है, देखो आप इस माउस को देख पा रहे होगे, ये ट्रैक बॉल आपके सामने दिखाई दे रही होगी। ये क्या करती है, ये ट्रैक बॉल प्यारे बच्चों, इसमें जैसे इसमें ना हम क्या करते हैं, जैसे आपको माउस को घुमाना होता है, माउस को जैसे आप अभी हम पढ़ रहे थे तो उसमें माउस में माउस को मूव करवाना पड़ता है। जैसे जैसे माउस मूव करेगी कर्सर मूव करेगा। लेकिन ट्रैक बॉल की खास बात होती है, इसमें आप लोगों को माउस को नहीं मूव कराना है, जो इसके ऊपर लगी हुई ये बॉल है ना, इस बॉल को छेड़ना आपको। जैसे जैसे ये बॉल मूव करेगी वैसे वैसे कर्सर मूव करेगा। ये क्वेश्चन देख लो, ट्रैक बॉल भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। ये मैंने आपको ट्रैक बॉल दिखा दी। इस ट्रैक बॉल के ऊपर जो ये बॉल लगी हुई है ना, आपको माउस को नहीं छेड़ना, इस माउस को नहीं पकड़ के ऐसे हिलाना है, आपको सिर्फ कर्सर को हिलाना है, सॉरी जैसे इस बॉल को हिलाना है, इसको बॉल को एक बार इधर एक बार इधर, जैसे जहाँ भी आपको कर्सर मूव कराना तो बॉल से करवाना है। जैसे जैसे आप बॉल को मूव करवाओगे इस बॉल को, वैसे वैसे आपका कर्सर मूव करेगा। तो ये एक प्रकार की ट्रैक बॉल होती है, लिख लीजिए ट्रैक बॉल भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है, यह वीडियो गेमिंग में यूज होता है, लिख लेंगे। यह भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है, यह वीडियो गेमिंग में यूज होता है। किसमें यूज होता है? वीडियो गेमिंग में। इसके ऊपर एक बॉल लगी होती है, इसी बॉल के माध्यम से, इसी बॉल के माध्यम से आपका कर्सर मूव करता है। ये आपकी हो जाती है ट्रैक बॉल। इसके बाद ट्रैक बॉल के बाद आप लोगों का आ जाता है जॉयस्टिक, लिख लेंगे। ट्रैक बॉल के बाद क्या आ जाता है बच्चों? ट्रैक बॉल के बाद आता, आ, आ जाता है आपका जॉयस्टिक। जॉयस्टिक किस में काम आता है? यह भी गेमिंग में आता है, गेम खेलने में काम आता है प्यारे बच्चों, गेम खेलने का काम आता है आपका, क्या आ जाता है? गेम खेलने का काम आ जाता है जॉयस्टिक। यह भी एक प्रकार का क्या होता है? इनपुट डिवाइस होता है। ये मैं क्यों करवा रहा हूँ, पेपर में एग्जामिनर बहुत खतरनाक है, क्वेश्चन दे देगा। इनमें से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है, इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, ये इस प्रकार के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आपको हर चीज की डेफिनेशन लिख लेनी। जॉयस्टिक क्या होता है? जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस होता है, गेम खेलने में काम आता है। इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, एक प्रकार से ये समझ लो, इसमें एक जैसे आपको एक ये एक एक टाइप का इसके ऊपर हैंडल सा लगा होता है, ऐसे एक डंडा सा लगा होता है, इस डंडे से को पकड़ के मूव करना होता है। इसको लेफ्ट करोगे लेफ्ट, राइट करेंगे राइट, राइट, आगे करेंगे आगे, पीछे करेंगे पीछे। तो इसमें एक डंडा सा लगा होता है इस इसके ऊपर, और इसी डंडे के माध्यम से हम जो गेम खेलते हैं उसमें जो प्लेयर होता है उसको एक बार लेफ्ट, एक बार राइट, एक बार आगे पीछे, या कार होती है, कार कार की जो गेम खेलते हैं हम, बाइक की कोई गेम खेलते हैं तो कार को अगर जो आप इसको इस डंडे को पकड़ के आगे करोगे तो कार आगे भागेगी, पीछे इसको कर देंगे तो ब्रेक लग जाएँगे, लेफ्ट करोगे तो कार लेफ्ट हो जाएगी, राइट करेंगे तो राइट हो जाएगी। कई बार देखा हो आपने मूवी वगैरह में दिखाते हैं गेम खेलते हुए वो बच्चा एक हाथ में एक बोर्ड सा लिए होता है, एक स्टिक लेके होता है, उस स्टिक को ऐसे घुमाता रहता है, तो इसके ऊपर जो स्टिक होती है इसको जॉयस्टिक बोला जाता है। अगर आप कहो तो मैं इसको आप लोगों को जॉयस्टिक का चित्र भी दिखा सकता हूँ।
उसके बाद मेरे बच्चों आप लोगों को छोड़ो, बार बार सारे चित्र देखेंगे तो कंफ्यूज हो जाएँगे। एक आप लोगों को कल मैंने आपको दिखाया था लाइट पेन होता है, एक होता है आपका light pen, L I G H T, light pen. Light pen कल मैंने आपको बताया था। लाइट पेन भी क्या है, लाइट पेन भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस होता है। ये किस काम आता है, ये सीआरटी मॉनिटर के ऊपर लिख लेंगे, यह यह सीआरटी मॉनिटर के ऊपर, जो आपके सीआरटी मॉनिटर होते हैं इनके ऊपर इनपुट देने के काम आता है। जो आपके सीआरटी मॉनिटर होते हैं, कल मैंने दिखाया भी था आप लोगों को, एक वो लेडीज थी और वो सीआरटी मॉनिटर के ऊपर जो एक लाइट पेन से प्रेशर बनाकर उस पर इनपुट देने का काम कर रही थी। जैसे ये मेरे हाथ में ये स्टाइलस है प्यारे बच्चों, ये स्टाइलस कहाँ यूज होता है, तो ये तो आप लोगों का टैबलेट के ऊपर यूज होता है, जो अभी मैंने डिजिटाइजर बताया वहां पर यूज होता है स्टाइलस तो। लेकिन एक सीआरटी मॉनिटर आते थे पहले, उन सीआरटी मॉनिटर के ऊपर इनपुट देने का काम करता था, कौन करता था, लाइट पेन। तो आपका जो लाइट पेन होता है वह भी एक इनपुट डिवाइस होता है और यह सीआरटी मॉनिटर के ऊपर इनपुट देने का काम करता है, जो आपका क्या होता है, लाइट पेन होता है। एक होता है आप लोगों का डिजिटल कैमरा, फटाफट लिख लीजिए, कौन सा होता है सर जी, डिजिटल कैमरा होता है। डिजिटल कैमरा, डिजिटल कैमरा क्या होता है मैं आपको बता दूं, तो डिजिटल कैमरा लिखेंगे, डिजिटल कैमरा भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है, लिख लेंगे, यह भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है जो फोटो तथा वीडियो को, यह भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है जो फोटो तथा वीडियो को, जो फोटो तथा वीडियो को इनपुट, जो फोटो तथा वीडियो को सेव करने के काम आता है, जो फोटो तथा वीडियो को सेव करने के काम आता है। यानी कि क्या करेगा, इनपुट डिवाइस वो होती है जो कोई भी आ, मतलब डिवाइस होती है वो आउटपुट नहीं दे रही है, सिर्फ इनपुट दे रही है। तो जो कैमरा होता है उसके अंदर चीजें जाती हैं, आती नहीं है प्यारे बच्चों। आना तो प्रिंटर के माध्यम से या हम किसी और माध्यम से उसके अंदर से आउटपुट निकालते हैं। कैमरा लगा लो या आपकी कोई भी, जैसे आप फोटो खींचते हैं, अब आप जो फोन ले आते हैं, फोन के अंदर आप फोटो खींचने लग जाते हैं, लड़कियां खींचती हैं, देखा होगा आप लोगों ने, ज्यादातर लड़कियां मांगे तिंगे मुंह बना के फोटो खींचते, ये सेल्फी आजकल चल रहा है, इतना सुंदर भगवान ने मुंह दे रखा उसको बंगा मुंह बना के इस जीभ को इतनी बार निकाल, इतनी बार निकाल लेंगी, तो इस प्रकार से उसकी सेल्फी लेने का काम करती है। तो जो वो कैमरे से आप सेल्फी लेते हो ना, तो वो जो आप फोटो ले रहे हो या वीडियो बना रहे हो वो वो कैमरे के अंदर जा रही है। तो जो भी जाने वाली चीज होती है वो इनपुट होती है, जो अंदर जा रही है वो क्या है, इनपुट है। तो कैमरे के अंदर जब हम जब हम कैमरे के अंदर फोटो खींचते हैं या वीडियो बनाते हैं तो वो कैमरे के अंदर जाती है। तो जो आपका वीडियो कैमरा होता है वो प्यारे बच्चों कौन सा डिवाइस होता है, इनपुट डिवाइस होता है, जो फोटो को या टेक्स्ट को या वीडियो को आ, मतलब कि अंदर भेजने का काम करता है। समझ में आ रही मेरी बात को? एक क्वेश्चन लिखेंगे फटाफट, डिजिटल कैमरा फाइल को या फोटो को जेपीईजी में सेव करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Digital camera, digital camera photo को जेपीईजी फॉर्म में, जेपीईजी की फॉर्म में, जेपीईजी की फॉर्म में सेव करता है। ये पेपर में पूछा गया था क्वेश्चन, दो स्टार लगा के लिख लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिजिटल कैमरा किसी भी फोटो को किस, अ, फॉर्म में सेव करता है? तो डिजिटल कैमरा किसी भी फोटो को जेपीईजी फॉर्म में सेव करता है। अब जेपीईजी क्या होती है सर जी, लिख लेंगे। जेपीईजी की फुल फॉर्म होती है joint, joint photography, joint photography, लिखो जल्दी जल्दी, joint photography expert, joint photography expert standard group, joint photography expert standard group, standard group, G R O U P. इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है प्यारे बच्चों, जेपीजी। डिजिटल कैमरा किसी भी चीज को किस फॉर्म में सेव करता है? तो डिजिटल कैमरा सभी फोटो को जेपीईजी में सेव करता है। हम बोल नहीं देते कि चल तू मेरी फोटो को भेज दे, तो हम व्हाट्सएप पे भेजते हैं तो वो फोटो फटी फटी सी आवा है, जणू लासी पाट रही हो, इसी फोटो आओगी मेरे भाई, बिखरी बिखरी सी फोटो आती है, सारी जो पिक्सल है उसके फट जाते हैं। अगर जो उसी फोटो को आप जेपीईजी फॉर्म में सेव कर देते हो, किस फॉर्म में? जेपीईजी फॉर्म में सेव कर देते हो, वो फोटो फटती नहीं है। जेपीजी क्या होता है, पेपर में पूछ लिया था। जेपीईजी होता है joint photography expert standard group, joint photography expert standard group. तो कोई भी कैमरा जो होता है वो किसी भी फोटो को किस फॉर्म में सेव करता है? जेपीईजी की फॉर्म में सेव कर लेता है। ये हो गया आप लोगों का डिजिटल कैमरा। जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल के फंक्शन सेम है क्या? ये कंफ्यूज कर, करेंगे एग्जाम में। नहीं नहीं बेटा बिल्कुल, ये ना जो आपका जॉयस्टिक होता है और जो ट्रैक बॉल होती है, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, सिर्फ गेम खेलने का काम आते हैं और कुछ नहीं आते ना। वो पेपर में इनके फंक्शन पूछता है, वो क्या पूछता है, इनमें से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है या इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। जॉयस्टिक भी एक इनपुट डिवाइस है, ट्रैक बॉल भी एक इनपुट डिवाइस है। ट्रैक बॉल क्या करती है, ट्रैक बॉल से कर्सर को मूव करते हैं। कर्सर को मूव करने के लिए जैसे माउस से तो माउस को मूव करते, माउस से कर्सर को मूव करते हैं, माउस को ही लाना पड़ता है, एक माउस को इधर एक बार माउस को उधर लेकर जाते हैं। लेकिन अगर जो आपको, अ, जो ट्रैक बॉल है इससे कर्सर को मूव करवाना है तो ट्रैक बॉल से कर्सर को मूव करवाने के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, उसमें आपको बॉल को घुमाना होता है, उस बॉल को हल्का सा टच करो, प्रेस करो, इधर लेके आओ उधर लेके आओ, तो उससे मूव कर जाती है। और जो आपका जॉयस्टिक होता है वो तो खाली ओनली गेमिंग में काम आता है, गेम खेलने का काम आता है। ठीक है बच्चों, क्लियर है। उसके बाद जेपीजी की फुल फॉर्म, जेपीजी की फॉर्म है क्या है, जेपीजी की फॉर्म में, हाँ हाँ बिल्कुल जेपीजी की फॉर्म में। सर जी आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। अरे बस बेटा कुछ नहीं है, टाइम पास कर लेते हैं हम तो। जेपीजी होता है joint photography expert standard group, पूछ लेता वो एग्जाम के अंदर। उसके बाद आ जाता आप लोगों का, ये तो मैंने आपको बताया डिजिटल कैमरे के बारे में, वीडियो कैमरा या डिजिटल कैमरा जो भी हमने पढ़ा था वो डिजिटल कैमरा होता है। उसके बाद आ गया आप लोगों का स्कैनर। स्कैनर होते हैं प्यारे बच्चों जो किसी भी चीज को स्कैन करने के काम आते हैं, स्कैनर लिख लेंगे कोई भी होते हैं स्कैनर। स्कैनर क्या होते हैं सर जी? जो किसी भी फोटो को, किसी भी टेक्स्ट को स्कैन करने के काम आते हैं। लिखेंगे जो किसी भी टेक्स्ट, जो किसी भी टेक्स्ट या फोटो को, जो किसी भी टेक्स्ट या फोटो को स्कैन करने के काम आते हैं उन्हें हम स्कैनर कहते हैं। किसी भी फोटो या किसी भी फोटो या टेक्स्ट को स्कैन करते हैं उसे हम स्कैनर कहते हैं। यह फ्लैट बेड होते हैं, लिख लेंगे यह क्या होते हैं, यह फ्लैट बेड होते हैं। अब तुम कहोगे सर जी फ्लैट बेड क्या होता है? प्यारे बच्चों फ्लैट बेड पैनल होते हैं, लिख लेंगे यह फ्लैट बेड होते हैं। फ्लैट बेड क्या होता है? आप कभी गए हैं, जब आप कभी किसी दुकान पे फोटोकॉपी करवाने जाते हो तो वो फोटोकॉपी वाला क्या करता है, आपसे एक पेज ले लेगा जिसकी आपने फोटोकॉपी करवानी है, और उस फोटोकॉपी को एक ढक्कन सा उठा के और एक शीशे के ऊपर रख देगा। जो वो शीशा होता है ना प्यारे बच्चों, उस शीशे के नीचे एक लाइट घूमती है, आपने देखी होगी। जब हम किसी भी चीज की फोटोकॉपी कराने जाते हैं तो वो एक पेज को एक शीशे के ऊपर रखेगा, उस शीशे के नीचे एक, एक लेजर होती है, एक लाइट होती है, और वो लाइट एक बार इधर जाएगी एक बार उधर जाएगी, और जो भी उसके अंदर पेज के अंदर लिखा हुआ उस सारी चीज को स्कैन कर लेगी। तो जो वो उसको रखकर, पेज को रखकर और नीचे से स्कैन करता है तो उसी को प्यारे बच्चों फ्लैट बेड कहा जाता है। स्कैनर क्या होते हैं? यह फ्लैट बेड होते हैं। वैसे तो हैंड हेल्ड भी स्कैनर होते हैं। अभी कोरोना के अंदर आपने देखा हो एक बंदूक सी आई थी वो टेम्परेचर मापने के लिए, क्योंकि हम कोविड के अंदर किसी को, किसी के कीटाणु किसी के मुंह में चले जाएंगे, जैसे वो डॉक्टर क्या करता है ऐसे आ करके थर्मामीटर मुंह में दे देता है, और थर्मामीटर मुंह से फिर वो उसको सफाई करके किसी दूसरे के मुंह में, फिर तीसरे के मुंह में ऐसे थर्मामीटर देते रहते हैं। लेकिन कोविड के टाइम में ये चीज़ बिल्कुल ख़राब थी भाई, इसको सैनिटाइज कितना मर्जी कर लो, एक दूसरे के कीटाणु, एक दूसरे का जो कोविड का वायरस है वो एक दूसरे में फैलने का खतरा ज़्यादा था। तो उस टाइम पे एक स्कैनर आया था, आपने देखा हो, हाथ में पकड़कर एक बंदूक सी अड़ा देते थे और वो बंदूक को यहाँ माथे में लगाकर या हाथ पर लगाकर देखते थे, आपकी बॉडी का टेम्परेचर माप लेता था। तो वो भी एक टाइप का स्कैनर था। जब आप कहीं बाज-, बाजार में चले जाते हैं कोई सामान लेने, तो एक वो लड़की सी होती है मॉल वगैरह में, वो एक बंदूक सी पकड़ के बार कोड को स्कैन करती है, बार कोड रीडर, वो भी एक प्रकार का स्कैनर होते हैं। वो आगे आएंगे, करवाऊंगा मैं आपको bar code reader, M I C R, O, O C R, ये सारी चीज़ें करवाऊंगा मैं आपको। अभी धीरे धीरे सबकी फुल फॉर्म भी बताएंगे, टेंशन ना लो आप लोग। मैं क्या कह रहा था, आ, कहाँ थे हम, इस पे थे, स्कैनर पे। तो स्कैनर जो हमारे फ्लैट बेड होते हैं, फ्लैट बेड स्कैनर होते हैं, एक हैंड हैंड हेल्ड स्कैनर होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक फ्लैट बेड होते हैं, एक हैंड हेल्ड होते हैं। हैंड हेल्ड जो बाजार वगैरह में यूज होते हैं वो हैंड हेल्ड होते हैं, जो मैंने आप लोगों को बताया मॉल वगैरह में यूज होते हैं। और जो प्यारे बच्चों फोटो कॉपी करवाने हम जाते हैं तो किसी भी टेक्स्ट को या फोटो को स्कैन करने के लिए काम आते हैं, उसका एक ढक्कन सा उठा के शीशे पर रख दिया जाता है और नीचे से एक लाइट ऐसे आएगी, ऐसे आएगी, वो लाइट ऐसे मूव करेगी तो वो आपकी जितनी भी टेक्स्ट लिखे हुए उसको स्कैन कर लेती है और उसका प्रिंट आउट निकाल लेती है। उसको स्कैन करके, ध्यान से सुनो, आप कहोगे सर जी वो तो प्रिंटर है, वो तो उसको बाहर निकाल रहा है, वो तो आउटपुट दे रहा है। नहीं बच्चों, वो आउटपुट नहीं दे रहा। पहले आप उस चीज को स्कैन करोगे और स्कैन करने के बाद आप चाहो तो उसकी फोटोकॉपी निकलवा सकते हो, चाहो तो आप उसकी प्यारे बच्चों हार्ड कॉपी निकलवा सकते हो, और चाहो तो उस स्कैन करी गई चीज को अपने computer में सेव कर सकते हैं। तो वो स्कैनर उस टेक्स्ट को स्कैन करके computer के अंदर भेज देता है और जो computer के अंदर भेजने वाली चीज होती है उसको हम क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस कहते हैं। तो जो आपका स्कैनर होता है वो इनपुट डिवाइस होता है, वो एक फ्लैट पैनल होता है, लिख लेंगे फ्लैट बेड होता है, फ्लैट बेड। तो क्वेश्चन आ जाता है स्कैनर क्या होते हैं, स्कैनर फ्लैट बेड होते हैं जो किसी भी टेक्स्ट या फोटो को स्कैन करने के काम आते हैं। क्लियर है प्यारे बच्चों? उसके बाद में, उसके बाद में आप लोगों का आ जाता है मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर। कितनी देर हो गई? उसके बाद आ, आ, आ जाता आप लोगों का मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर, लिख लेंगे magnetic, M A G N A T I C, magnetic strip, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Magnetic strip, strip reader, magnetic strip reader, इसको स्टार लगा के लिख लेना प्यारे बच्चों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपने शायद पता नहीं पढ़ा भी होगा कि नहीं पढ़ा होगा। मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर, जो मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर क्या होता है वो प्यारे बच्चों आप सुनेंगे, जो आप क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं, जो आप बाजार के अंदर क्रेडिट या डेबिट कार्ड यूज करते हैं, क्रेडिट या डेबिट कार्ड यूज करते हैं, एक तो क्रेडिट कार्ड होता है, एक आपका डेबिट कार्ड होता है। क्रेडिट और डेबिट कार्ड होते हैं दोनों के दोनों, एक आपका क्रेडिट कार्ड है, एक आप लोगों का डेबिट कार्ड है। दो कार्ड होते हैं, क्रेडिट कार्ड और एक डेबिट कार्ड। जब आप इन दोनों कार्डों को, या फिर एक आपका एटीएम होता है, एटीएम, एटीएम आपकी जेब में होता है, तो उसके ऊपर ध्यान से सुनना, जब आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या किसी एटीएम को जब आप जाते हैं बाजार में और बाजार के अंदर उसको स्वीप करते हैं, ऐसे उसको स्वाइप करते हैं, किसी भी, जैसे आप स्वाइप करते हैं कि भाई मशीन दे दो मैं तो स्वाइप करूंगा, बहू का लहंगा खरीद लिया तो आपने सामान लेना है उसको स्वाइप करते हैं, आपने कुछ और खरीद लिया उसको स्वाइप करते हैं, तो वहां पर स्वाइप करते समय आपने देखा होगा आप सिर्फ उसको एटीएम को निकालते हो और ऐसे उसको स्वाइप कर देते हैं, तो उसमें ऐसा क्या होता है कि वो आपके एटीएम को पूरी जानकारी को उसमें सेव कर लेता है। तो वो क्या होता है प्यारे बच्चों, उस आपके एटीएम पर एक ब्लैक कलर की पट्टी होती है, आपके एटीएम के ऊपर एक ब्लैक कलर की पट्टी होती है और उस पट्टी को रीड करने के लिए मशीन के अंदर एक चीज लगाई जाती है जिसको बोलते हैं मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर। ध्यान से सुनना, क्रेडिट कार्ड के, डेबिट कार्ड के और आपकी जो प्यारे बच्चों ये एटीएम होता है उस एटीएम के ऊपर एक ब्लैक कलर की पट्टी होती है, उसी को प्यारे बच्चों मैग्नेटिक स्ट्रिप बोलते हैं। उसी को क्या बोलते हैं, एटीएम के ऊपर जो काली पट्टी होती है उसको मैग्नेटिक स्ट्रिप कहा जाता है। और उस मैग्नेटिक स्ट्रिप को जब आप ऐसे करके एटीएम को ऐसे करते हैं तो उस मशीन के अंदर लगा होता है मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर। क्या लगा होता है, मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर। और वो जो आपका एटीएम है उसकी ब्लैक पट्टी को या क्रेडिट कार्ड की ब्लैक पट्टी को रीड कर लेता है और आपका सारा डाटा उसमें चला जाता है। फिर आप उसमें अपना पासवर्ड डालते हैं और पासवर्ड डालने के बाद आपकी जो अकाउंट से पेमेंट कट जाती है। तो वो कैसे कट जाती है, इसके एटीएम के ऊपर एक रीडर लगी होती है, एटीएम के ऊपर एक मैग्नेटिक स्ट्रिप लगी होती है जिसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक स्ट्रिप, स्ट्रिप रीडर। एक मिनट मैं आपको बता देता हूं, शायद मुझे लगता है हाँ इसी में मैं आपको एक मिनट देखेंगे, एक मिनट देख लेंगे, एक मिनट देखो, कोई बात नहीं। देखो यहां पर देखेंगे बच्चों, ये जो आप लोगों को आपको दिखाई देगा यहां पे, ये देखो यहां पे आप लोगों को एटीएम दिखाई दे रहे होंगे, बहुत सारे एटीएम दिखाई दे रहे होंगे। और इस एटीएम के अंदर आप लोगों को क्या दिखाई देगा, <clears throat> एक मिनट, ये देखो इस एटीएम के अंदर आप लोगों को ये जो ब्लैक कलर की पट्टी दिखाई दे रही है, आपके एटीएम के अंदर जो आप लोगों को ये ब्लैक कलर की पट्टी दिखाई देती है, इस ब्लैक कलर की पट्टी को कहते हैं मैग्नेटिक स्ट्रिप। इस ब्लैक कलर की जो ये आपको ब्लैक कलर की पट्टी दिखाई दे रही है इसको मैग्नेटिक स्ट्रिप बोलते हैं। और जब आप अपने एटीएम को ऐसे स्वाइप करते हैं तो आपका मैग्ने-, जब स्वाइप करने से क्या चला जाता है, तो इस मैग्नेटिक टेप के अंदर, ध्यान से सुनो, इस मैग्नेटिक, ये जो काली काली होती है ना, तुम तो इसको काली काली मानते हो, काली काली, तुमने तो सारी चीज काली काली नजर आवे है, तो ये जो काली काली होती है इसी काली काली को मैग्नेटिक टेप बोलते हैं। और इसके अंदर आपके एटीएम का, आपके बैंक का सारा डाटा होता है। और जैसे ही आप इसको स्वाइप करते हो तो आपका सारा डाटा उस मशीन में चला जाता है, जिसके माध्यम से आप मैग्नेटिक स्ट्रिप उसको, वो मशीन आपकी मैग्नेट को, आपकी इस कार्ड की सारी डिटेल को रीड कर लेती है। और जो वो रीड करने वाली मशीन होती है उसको बोलते हैं magnetic strip reader, magnetic strip reader. तो ये मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर भी क्या होती है, एक प्रकार की इनपुट डिवाइस होती है प्यारे बच्चों। I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद में प्यारे बच्चों आप लोगों का आ जाता है विजन इनपुट डिवाइस। विजन मैं आपको बता दूं, इसके बाद हमारा आ जाता है अगला क्या है, vision input device. Vision, V I S I O N, vision input device. Sir ji vision input device कौन सा होता है, तो मैं आपको बता दूं प्यारे बच्चों, लिख लेंगे। विजन इनपुट डिवाइस कौन सा होता है? वह डिवाइस जो हमारी आँखों को स्कैन करने के काम आता है, वह डिवाइस जो हमारी आँखों को, जो हमारे आँखों के कॉर्निया होते हैं, आपने देखा होगा आँखों के अंदर जो ये धारियाँ होती हैं, जो पट्टियाँ होती है, इनको स्कैन करने के काम आता है, तो उसको हम विजन इनपुट डिवाइस कहते हैं प्यारे बच्चों। इसको हम क्या कहते हैं? Vision input device. जब हम आधार कार्ड बनवाने जाते हैं तो आपने देखा होगा आधार कार्ड बनवाते हुए एक मशीन हमारी आँखों में लगा दी जाती है और उस मशीन में हमें कहा जाता है कि देखो, तो जब हम उस मशीन को देखते हैं ध्यान से तो हमारी आँखों का जो भी मतलब इसके अंदर जो हमारी आँखों के अंदर जो ये पट्टियाँ होती है, धारियाँ होती हैं, ये जो ऐसे जब आप आँखों को देखोगे, अपनी आईज को देखोगे तो प्यारे बच्चों आईज के अंदर आप लोगों को आईज के अंदर ऐसी धारियाँ दिखाई देंगी। आईज के अंदर छोटी छोटी, बिल्कुल छोटी छोटी आईज के अंदर, आंख के अंदर धारियाँ होती हैं, तो इन धारियों को वो रीड कर लेता है, उसी को बोलते हैं विजन इनपुट डिवाइस। जो आपकी आँखों को इन जो जो आपकी आँखों को रीड कर लेता है, जो आपकी आँखों का सारा जो आपका मतलब आँखों को स्कैन करके आपकी आँखों का जितना भी जो आ, मतलब होता है उस सारे डाटा को उसमें स्टोर कर देता है। जब आप आधार कार्ड बनवाने जाते हैं तो आपकी आँखों पर एक मशीन लगाई जाती है, उसी मशीन को बोलते हैं विजन इनपुट डिवाइस। मैं आप लोगों को प्यारे बच्चों यहाँ भी इस चीज को एक बार डिटेल से दिखाना चाहूंगा, देखो ध्यान से। अरे यार ये देखो, अगर जो शायद आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये रहा, ये देखो एक प्रकार से ये जो इन्होंने लगा रखा है, ये आपकी आईज को चेक कर रहे हैं, इसको हम ये ये देखिए, ये ध्यान से आप देखेंगे तो इस फोटो को थोड़ा सा बड़ा करके मैं दिखाना चाहूंगा आपको। ये जो आपको आईज दिखाई दे रही होगी, इन आईज के अंदर ये जो आपको धारियां सी दिखाई दे रही है, लाइनिंग दिखाई देती है, आप कई बार देखना मिरर के अंदर भी हम देखते हैं तो हमें ये लाइनिंग दिखाई देती है, और इन्हीं लाइनों इन लाइनिंगों को जो स्कैन करने का काम करता है वो कौन करता है? Vision input device. Vision input device इन्हीं लाइनों को स्कैन करने का काम करता है, उसको विजन इनपुट डिवाइस के नाम से जाना जाता है। प्यारे बच्चों ये मैं आप लोगों को, अमित कुमार जी गुरुजी बहुत दिनों के बाद मिले आप, दो साल बाद। बिल्कुल मैं तो यही हूँ अमित कुमार जी, कहीं नहीं जाता, आप लोगों के बीच में ही आपके दिलों में हमेशा रहता हूँ मैं। आप लोगों से दुआ सलाम होती रहती है। मैं तो डेली छः बजे से लेकर सात सवा सात बजे तक डेली लाइव क्लास लेता हूँ। और आपको तैयारी करनी है, आपके भाई बंद को किसी को तैयारी करनी है तो आप आ जाया करिए, छः से सात बजे तक हम डेली लाइव क्लास लेते हैं। आज तो बल्कि बहुत ज़्यादा सिर में दर्द भी है, फिर भी, भी मैं कंटिन्यू, मुझे लगा कि आज की क्लास कैंसिल करनी ठीक नहीं रहेगी, बच्चों के एग्ज़ाम नज़दीक हैं, अभी अगले महीने एग्ज़ाम है, उसके बाद भी बहुत सारे एग्ज़ाम हैं, तो मैं इसलिए कंटिन्यू तैयारी कर रहा हूँ। बिल्कुल अमित जी, तो ये जो आंखों को रीड करने के काम आता है प्यारे बच्चों, उसको बोलते हैं विजन इनपुट डिवाइस। तो चलिए आज के लिए इतना ही बहुत है प्यारे बच्चों। आ, सारे के सारे बच्चे जितने भी लाइव जुड़े हुए थे उनका तहे दिल से धन्यवाद। आप लोग मेहनत कीजिए, दिल लगाकर मेहनत कीजिए, जितना हमसे हो सकता है हम आपकी तैयारी करवाने की कोशिश कर रहे हैं। फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है बच्चों, कोई परेशानी आती है तो आप मुझसे बेहिचक पूछ ली कर, पूछ लीजिएगा। जो जितने बच्चे ऑफलाइन मेरे से पढ़ने आते हैं वो तो हमारे साथ है ही हैं, जो बच्चे ऑनलाइन हमसे जुड़े हुए हैं वो भी हमसे कोई डाउट अगर जो पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही बहुत है प्यारे विद्यार्थियों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम, जय हिंद।